Subconscious mind is like a programmable computer. उसमें सिकनेस का प्रोग्रामिंग पड़ा है तो सिकनेस बाहर आती रहेगी, पॉजिटिव हेल्थ का प्रोग्रामिंग रखा है तो पॉजिटिव हेल्थ बाहर आएगी। तो आपको पॉजिटिव हेल्थ के लिए सबकॉन्शियस माइंड का प्रोग्रामिंग करना है।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh rathore और आप लोगों के लिए लाया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का अगला एपिसोड। आज मुझे बेहद खुशी है, आज बहुत ही स्पेशल गेस्ट हमारे शो में मौजूद हैं। भारत के सबसे जाने माने ट्रेनर, माइंड पावर पे जिनकी एक्सपर्टीज़ रही, बहुत सारी किताबें इन्होंने लिखी, हंड्रेड से ज़्यादा किताबें लिखी हैं। इनकी किताब प्रेरणा का झरना वन मिलियन से ज़्यादा कॉपी सोल्ड हुई, पैंतालीस से ज़्यादा देशों में इन्होंने प्रोग्राम किए और इन्हें देख करके ही मैंने अपने ट्रेनिंग करियर की शुरुआत करी। So please welcome doctor Jitendra Adhiya ji.
Thank you, मुझे पसंद किया इसलिए।
तो कैसे सर जर्नी शुरू हुई? मैक्सिमम लोग तो जानते हैं आपकी जर्नी के बारे में, तो जो आज यंगस्टर्स हैं उनके लिए अगर आप एक शॉर्ट में बता सकें हाउ इट स्टार्टेड, कि एक डॉक्टर से लेकर के आज एक इतने बड़े ट्रेनर की जर्नी कैसे रही?
आ, मैं राजकोट शहर के बाजू में एक वाकानेर करके छोटा सा टाउन है, वहाँ पैदा हुआ था 1951 में, याद यानी कि आज से 72 इयर्स पहले। अभी आई एम 73 रनिंग। एक गरीब घराने में पैदा हुआ था। वहाँ सरकारी स्कूल में मैंने गुजराती मीडियम में सिक्स स्टैंडर्ड किया। ट्वेल्थ की एज के बाद हम राजकोट में शिफ्ट हुए, राजकोट में रहते थे। वहाँ मैंने बाकी का एजुकेशन ख़त्म किया। उसके बाद मैं मेडिकल में गया, मैं डॉक्टर बना क्योंकि बचपन में और कोई मेरे पास ऑप्शन नहीं था, एक ही अच्छा ऑप्शन दिख रहा था। और कुछ पिक्चरें देखी थी जो डॉक्टर की लाइफ पे थी, हिमालय की गोद में, दिल एक मंदिर, आरजू, अमन, ये सब डॉक्टर की कहानी वो टाइम पे आई थी। तो उससे मुझे प्रेरणा मिली और डॉक्टर बनने का सपना देखा, मेहनत की, मैं डॉक्टर बन गया। पहले एम बी बी एस किया, फिर मेरा सपना था विलेज में जाके सेवा करने का। एक गांव में जाके प्रैक्टिस स्टार्ट की। एक साल मैंने विलेज के लोगों की सेवा की, मगर मैं कंफर्टेबल नहीं था क्योंकि वो लाइफ मुझे पसंद नहीं थी। इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी, पानी नहीं था, व्हीकल नहीं था। ऐसी हालत में मैं जीता था। और मेरी शादी हुई थी। शादी के बाद इमीडिएटली मेरी वाइफ को वहाँ लेके गया जहाँ कुएँ से पानी भरना होता था, कपड़ा धोने के लिए नदी में जाना पड़ता था, और घर में इलेक्ट्रिसिटी गैस नहीं था तो चूल्हे पे हम रसोई करते थे, और ख़ास तो टॉयलेट नहीं था तो खेत में डब्बा लेके जाना पड़ता।
ओहो।
अब डॉक्टर बनने के बाद ये लाइफ से मैं तंग आ गया। फिर मैंने क्लिनिक बंद किया, सोचा अब एमडी करूँ। फिर मैं बम्बई गया। बम्बई में मैं दस साल रहा, वहाँ मैंने एमडी किया। काफ़ी जीवन के बारे में सीखा मैंने, पब्लिक स्पीकिंग वहाँ सीखा। ट्रेनर बनने के पहले जो रिक्वायरमेंट होती है मैंने बाकायदा वहाँ ट्रेनिंग ली, वहाँ के बेस्ट के पास। और फिर दस साल वहाँ रहने के बाद पैसे की ज़रूरत पड़ी, और नौकरी का माइंडसेट था तो नौकरी करते करते पैसा कमाना है तो गल्फ़ में जाना पड़ता है। तो मैं गल्फ़ के लिए अप्लाई करना शुरू किया और 1985 में मुझे सऊदी अरेबिया में डॉक्टर की जॉब मिली गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, जहाँ मैं छः साल काम किया as a medical doctor. 91 में वापस आया, मेरे सामने ही गल्फ़ वॉर हुआ था। गल्फ़ वॉर का मैं एक पार्ट था, फर्स्ट गल्फ़ वॉर 91 का। मेरे सामने दो बार मिसाइल गिरे थे। अमेरिका ने जो अटैक किया कुवैत के ऊपर ऑक्यूपेशन से छुड़ाने के लिए, उसका मैं आई विटनेस था।
वो जो एयरलिफ्ट मूवी भी बनी थी सर उस पर, उसी की बात है ये?
हाँ वही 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 उसका मैं आई विटनेस हूँ। हमको गैस गैस मास्क की ट्रेनिंग दी गई थी। हम हॉस्पिटल में गैस मास्क पहन के मरीज को देखने जाया करते थे। मैं गैस मास्क लाया था, कुछ सालों के बाद मैंने डिस्ट्रॉय कर दिया क्योंकि बहुत रखा मैंने 91 वाला। तो वो हॉरर देख के मैं वापस आ गया। फिर मैं सऊदी अरेबिया से पहले मैं बम्बई था, मगर मुझे लगा बम्बई अभी गंदा है। सऊदी में इतनी अच्छी लाइफ थी कि मुझे बम्बई गंदा लगने लगा।
<laughs>
फिर मैं गुजरात आ गया कि मुझे लगा गुजरात में मेरे पेरेंट्स रहते हैं, मेरा कल्चर है, मेरा भाई आईएएस ऑफिसर है, तो मुझे कोई तकलीफ़ नहीं होगी और पेरेंट के साथ कुछ दिन रहना चाहिए और बच्चों को गुजराती कल्चर भी मिलेगा। ये सोच के मैं सीधा 91 में अहमदाबाद आ गया। मगर सऊदी अरेबिया में मेरे माइंड में ऐसा लग रहा था कि कुछ ट्रेनिंग फील्ड में जाना चाहिए, मगर कोई रास्ता नहीं मिल रहा था। अहमदाबाद में आने के बाद मुझे थोड़ा थोड़ा रास्ता मिलने लगा। डॉक्टर भारत चंद्र एक आते थे पर्सनालिटी डेवलपमेंट वर्कशॉप के लिए, उसका मैं स्टूडेंट रहा करता था। मुझे अच्छा लगा उनको देख के, मुझे लगा कि अगर ये ये कर सकता है तो मैं कर सकता हूँ, क्योंकि एनएलपी में सिखाते हैं ना, वन प्री सपोजिशन है कि कोई एक आदमी कर सकता है तो कोई भी कर सकता है। तो उसको देख के मुझे inspiration मिला कि अरे यार इससे तो मैं ज़्यादा अच्छा कर सकता हूँ। तीन मेरे पास लॉजिक थे, एक तो हाइट में छोटे थे, मैं हाइट में बड़ा हूँ, फिर वो एम बी बी एस थे, मैं एम डी हूँ, उससे एक स्टेप आगे हूँ, और वो एक ही लैंग्वेज में करते हैं इंग्लिश में, मैं तीनों लैंग्वेज में कर सकता हूँ।
जी। जी।
मैं सोचा ये तो बहुत बढ़िया है। फिर मैंने वहीं पे भारत चंद्र के प्रोग्राम में स्टेज पे डिक्लेयर कर दिया कि मैं गुजरात का भारत चंद्र बन के दिखाऊंगा, और लोगों ने तालियां बजाई, आज भी लोग याद करते हैं। तो वही 92 की बात है, जब आज से 30 साल पहले, तो मैंने डिक्लेयर कर दिया पब्लिकली, और एक बार पब्लिक में डिक्लेयर करना पड़ा तो करना पड़ता है। inspiration आता गया। मेडिकल कॉलेज में यहाँ मैंने जॉब ले लिया था, प्रोफेसर था, तो मेडिकल कॉलेज में टीचर का काम करता था। सैटरडे संडे में धीरे धीरे एज ए हॉबी शुरू किया, फिर लोग पैसा देने लगे, ऐसे करते करते अपना कारवां चलता गया। और वही टाइम पे मैंने power of subconscious mind की किताब पढ़ी थी, जोसेफ मर्फी की। और यहाँ के हेल्थ एक हेल्थ मिनिस्टर और होम मिनिस्टर थे जिनका नाम था शक्ति सिंह जी गोयल, कांग्रेस की गवर्नमेंट थी। वो एक यूथ कैंप कर रहे थे पूरे इंडिया का, जिसमें मुझे एक्स्ट्रा लेक्चर के लिए बुलाया गया और मैंने पहली बार सबकॉन्शियस माइंड का प्रोग्राम दिया। वो टाइम पे टेक्नोलॉजी नहीं थी, बोर्ड में लिख के कॉन्शियस माइंड सबकॉन्शियस माइंड ऐसा करके। एक घंटे के बाद लोग इतने इंप्रेस हो गए कि सब मेरे साथ ऑटोग्राफ फोटोग्राफ के लिए मरने लगे, 200 के 200 लोग। मैं तो हैरान हो गया, क्या जादू हो गया ये तो।
<laughs>
अच्छा, मेरे बाद दूसरा लेक्चरर था, उसके पास जाने को कोई तैयार नहीं। फिर शक्ति जी जी गोयल ने मुझे रिक्वेस्ट किया, साहब आप अंदर बैठोगे तभी ये बैठेंगे, ये आपसे इतने इंप्रेस है कि वो अंदर आने को तैयार नहीं है। फिर मैं खुद जाके दूसरे के लेक्चर में बैठा ताकि ये लोग अंदर आए। मैं बाहर जब तक था कोई अंदर नहीं जा रहा था। फिर मुझे लगा कि यार मुझे ज़िंदगी का मिशन मिल गया, ये चीज़ मैं बहुत अच्छी कर सकता हूँ, माइंड पावर अच्छा से अच्छा सिखा सकता हूँ, और अब मुझे करोड़ों लोगों को ये सिखाना है। तो वहाँ से मुझे मेरा लाइफ का मिशन मिल गया, करोड़ों लोगों को माइंड पावर सिखाने का। धीरे धीरे मेरा काम बढ़ता गया। जैसे ही सबकॉन्शियस माइंड को मैंने कमांड दिया, अपना आप इन्विटेशन आने लगे, हमारे वहाँ आओ, हमारे वहाँ आओ। तो धीरे धीरे आ गया। वही टाइम पे एमवे आया इंडिया के अंदर, और वही टाइम पे लोगों ने मेरे लेक्चर पे से सुन सुन के किताब की डिमांड की कि सर आप जो बोलते हो कोई किताब में नहीं, आप किताब लिखो। मैंने पहली किताब लिखी प्रेरणा का झरना, जो 98 में मार्केट में आई, अच्छा 25 इयर्स पहले, लोगों को पसंद आई, ओवरनाइट बेस्ट सेलर बन गए। अब वाह, ये तो बहुत अच्छा हो गया, लोगों को पसंद आई, मेरा काम बढ़ता गया। फिर मैं सोचा अब नौकरी की ज़रूरत नहीं है, तो मैं नौकरी से रिज़ाइन कर दिया 2004 में, यानी आज उसको भी बीस साल, 52 ईयर
क्या उम्र रही होगी आपकी उस टाइम? ओके, तो 52 की एज पे आप फुल टाइम इसमें आए।
फुल टाइम इसमें आ गया। अभी 73 हूँ, मगर 10 साल में दोनों साथ में किया, मेडिकल लाइन का भी किया और ये, क्योंकि सैटरडे संडे फ्री रहता था तो मैं कहीं ना कहीं फ्री प्रोग्राम देता था,
ओके, तो यानी कि 41, 42 की एज में आपने ये ऑल्टरनेट करियर शुरू किया था।
शुरू कर दिया था। मैं जैसा ही सऊदी अरेबिया से रिटर्न हुआ 91 में, 51 का बर्थ है, मैं 91 में वापस आया। और वही टाइम पे मेरे साथ एक हादसा भी हुआ था। मैं वो टाइम पे 25 लाख रुपया कमा के वाइट का लेके आया था मेरी तनख्वाह में से, सऊदी अरेबिया से। मालूम नहीं था कहाँ इन्वेस्ट करना, किसी ने एडवाइस किया शेयर मार्केट में तेज़ी चल रही है लगा दो। मैंने लगा दिया और वही टाइम पे हर्षद मेहता का स्कैंडल खुला और मेरे 25 लाख 5 लाख हो गए।
ओहो,
तो मेरे जो पैसा कमा के लाया था सब डूब गया। वहाँ मैं मर्सिडीज लेके घूमता था और यहाँ आके मैंने बजाज स्कूटर से मैंने लाइफ की शुरुआत की। मेडिकल कॉलेज में मेरी तनख्वाह थी चार हज़ार रुपया।
क्या बात है सर।
सऊदी अरेबिया की मैंने जॉब छोड़ी थी, वो लास्ट महीने की मेरी तनख्वाह थी एक लाख रुपया।
ओहो, उस ज़माने में
एक लाख की तनख्वाह, आज से तीस साल पहले तनख्वाह एक लाख रुपया थी, वो छोड़ के मैं चार हज़ार में यहाँ शुरू किया। क्या गल्फ वॉर का मजबूरी था तो आ गया था वापस। फिर धीरे धीरे ये लाइन में आने के बाद तो दुनिया ही बदल गई, किताब बेस्ट सेलर बन गई। आज मेरा हंड्रेड एंड सेवनटीन बुक का रिकॉर्ड हो गया, one one seven book market, इतनी सारी किताबें हैं और अच्छी चल रही है।
117 किताबें, क्या बात है सर।
और एक रिकॉर्ड ये भी हुआ कि विजुअलाइजेशन किताब एक ही आदमी संजय जैन करके आदमी हैं, उन्होंने पाँच लाख खरीदी और मेरी प्रेरणा का झरना डीवीडी भी पाँच लाख खरीदी। ये भी एक रिकॉर्ड है कि एक ही आदमी की एक ही डीवीडी, एक ही आदमी ने एक ही पेमेंट के साथ पाँच पाँच लाख खरीदी है, यह भी हुआ है। तो ऐसे बहुत अच्छा लगा। प्रेरणा का झरना टेन लैंग्वेज में अवेलेबल है, तो मज़ा आ गया। अभी तो लाइफ इतनी अच्छी हो गई है। फिर बाकी दुनिया से ऑर्डर आने लगे, तो दुनिया के इतने सारे कंट्री में गया, बीस बार तो मैं अमेरिका जाके आया।
तो अभी तो आप 45-50 देशों में प्रोग्राम कंडक्ट कर चुके हैं।
यस,
अवली सर, एक आपका एक और है ना सर कि आपने फ्लाइंग भी सीखी थी। वो आप कई बार ये किस्सा शेयर करते हैं कि साइकिल से
या मैंने सिक्सटी सिक्सटी हाँ बचपन में एक्चुअली डॉक्टर बनने के पहले मुझे पायलट बनने की इच्छा थी, मगर गुजराती मीडियम का स्टूडेंट था, दुबला पतला था, मेरे फादर को कुछ समझता नहीं था, पैसा भी नहीं था पायलट के ट्रेनिंग का, तो सपना अधूरा रह गया। फिर कब संजोग ने मुझे डॉक्टर बना दिया, मगर वो सपना अंदर पड़ा था, बीज अंदर पड़ा था। फिर एक बार मैं गोविंद भाई धोलकिया के प्रोग्राम सूरत में अटेंड करके शताब्दी से वापस आ रहा था। मेरे को पैसेंजर से मेरी दोस्ती हुई। वैसे मैं को पैसेंजर से दोस्ती करता नहीं हूँ, अचानक हो गई। पूछा आप क्या करते हो? बोले मैं फ्लाइंग क्लब का मैनेजर हूँ। बोला फ्लाइंग क्लब क्या करती है? बोले पायलट बनाती है। बोले अहमदाबाद में है? बोले हाँ। बोला उसमें एज लिमिट है? बोला नहीं। बोला मैं तो इतना सिक्सटी फाइव का हूँ। बोले कोई बात नहीं, आप अगर फिट है तो कर सकते हो। बोला वंडरफुल। बोला एजुकेशन? बोले टेंथ पास। मैं बोला तो मैं तो एम डी डॉक्टर हूँ और मैं फिट भी हूँ। पैसा? बोले साढ़े छः लाख रुपया लगेगा, प्राइवेट पायलट लाइसेंस वो भी था मेरे पास। बोला कल आता हूँ मैं फॉर्म भरने को। भर दिया और पायलट ट्रेनिंग स्टार्ट की, क्योंकि शौक था तो हॉबी पायलट बन गया मैंने। तो एक ये भी हुआ। लास्ट ईयर मैंने वॉशिंगटन में स्काई डाइविंग किया सेवेंटी टू ईयर्स की एज में, जो ये एज में कोई सोचता भी नहीं है। तो ऐसे एडवेंचर का शौक रहता है अभी।
अभी स्काई डाइविंग करके आए आप?
हाँ, अभी अमेरिका में लास्ट ईयर मैंने स्काई डाइविंग किया इसका, वॉशिंगटन में किया वो,
क्या बात है सर। तो ये क्या सीक्रेट है आपका? 73 की एज में आप यंग हैं। मुझे अभी भी याद है, काफ़ी साल हो गए मैं आपसे पहली बार पहली बार तो मैंने पहली बार तो मैं आपको निरमा में देखा था।
निरमा में, निरमा के प्रोग्राम में मिले थे।
उसके बाद में आई थिंक 2015 या 16 से मैं आपको क्लोजली जान रहा हूँ। बट आप एज ऐसा लगता ही नहीं कि आपकी एज बढ़ रही है, उल्टा यंग होते जाते हैं आप। तो क्या ऐसा कुछ रूटीन जो ऑडियंस को आप बता सकें, क्या आप अलग ऐसा करते हैं फिट रहने के लिए, हेल्दी रहने के लिए?
नहीं सही, पहली बात तो ये है कि फिट रहने के लिए motivation चाहिए, और motivation कहाँ से मिलता है? हम बार बार स्टेज पे जाते हैं ना, लोग हमें देखते हैं तो माइक्रोस्कोप से देखते हैं, बिल्कुल एक एक अपना बटन कैसा है, पेन कौन सी है, हेयर स्टाइल कैसी है, सब देखते हैं, चश्मे के ब्रांड कैसी है, और लोग मुझे आके पूछते भी है कि चश्मे की ब्रांड कौन सी है, लास्ट टाइम तो आपने ये कलर का कपड़ा पहना था। तो मैंने सोचा यार इतना ये देखते हैं, और मेरा ऑडियंस हज़ार से ऊपर आ करता था, यानी दो दो हज़ार आंखें आपको माइक्रोस्कोप में देख रही है, तो आपको अच्छा दिखना अच्छा है, आपको मालूम है कि कितना ये रहता है। जब दो दो हज़ार लोग, दो दो हज़ार आंखें आपको देख रही है तो आपको फिट तो रहना ही है।
ट्रू।
दूसरी बात है कि मैं हमेशा मजाक में कहता हूँ कि एक आदमी डॉक्टर के पास गया और डॉक्टर को पूछता है सौ साल जीना है क्या करूँ? डॉक्टर बोलता है शादी कर लो। बोले शादी करने से मैं सौ साल कैसे जीऊँगा? बोले नहीं सौ साल जिएगा नहीं, मगर तेरी सौ साल जीने की इच्छा ही खत्म हो जाएगी शादी के बाद। तो इसके उल्टा है, जब आप ट्रेनर बनते हैं ना तो सौ साल जीने की इच्छा होती है।
हाँ।
तो मेरा ट्रेनर बनने के बाद मुझे लगा यार जल्दी क्यों मरना है, अभी इतना सेवेंटी में तो सब मर जाते हैं, मुझे तो अभी बहुत कुछ करना है, तो मुझे तो हेल्दी रहना पड़ेगा। तो मैं हेल्थ के जितने भी फंडा जो मैं लोगों को सिखाता हूँ, जो मेरा मेडिकल नॉलेज से सिखाऊँ, खुद का ऊपर ट्राई करता हूँ। डेली तीन घंटा मेरे लिए निकालता हूँ, meditation, pranayama, morning walk, gymming, सब कुछ मैं करता हूँ। खाने में मैं बहुत ही डिसिप्लिन रखता हूँ।
जंक फ़ूड मिनिमम खाता हूँ। आजकल तो मैंने मिठाई भी बंद कर दिया, बिना शुगर की चाय कॉफ़ी पीता हूँ, चपाती के ऊपर घी भी नहीं लगाता हूँ। तो सेल्फ डिसिप्लिन की वजह से भी होता है, क्योंकि मुझे लंबा जीना है। और लोगों को, मैं तो हमेशा मेरे ट्रेनर को कहता हूँ कि लोगों को इम्प्रेस करने का सबसे पहला तो फंडा ये है कि आप फिट बॉडी के लेके लिए स्टेज पे जाओ। ये सुरेंद्र भट्ट का टाल कटोरा में प्रोग्राम था, तीन हज़ार लोग थे। जैसे मेरा नाम अनाउंस हुआ मैं दौड़ के गया, कोई भी वहाँ ट्रेनर दौड़ के नहीं गया था, सब चल के गया था।
<laughs>
तो सबको अजीब लगा कि यार सेवेंटी थ्री ईयर का आदमी दौड़ के स्टेज पे आता है और सीधा बोलना शुरू किया। तो फिटनेस की वजह से होता है।
Right.
तो मैंने देखा है कि सबसे पहले तो लोग आपकी फिटनेस से, बॉडी फिगर से और आपका एनर्जी लेवल से ये इम्प्रेस होते हैं। अदरक ले जैसा बॉडी लेके स्टेज पे जाओगे तो कोई इम्प्रेस नहीं होगा, सीधी बात है।
सो ट्रू,
तो ये मेरा motivation है कि मुझे सौ साल जीना है, सौ साल काम करना है, दुनिया के बहुत सारे अभी देश देखने हैं। अभी पंद्रह दिन के बाद मैं यूरोप की लंबी टूर में जा रहा हूँ, जो मेरे फेवरेट कंट्री है स्वीडन, डेनमार्क, नॉर्वे, फिनलैंड। मैं अभी जा रहा हूँ अठारह तारीख को। आ, इसके बाद मैं भूटान जा रहा हूँ, इसके बाद मैं ऑस्ट्रेलिया जा रहा हूँ। तो कंटिन्यूसली नए नए कंट्री देखना है तो फिटनेस तो चाहिए।
सो ट्रू.
वैसे घूमने का शौक है तो तीन चीज़ चाहिए, हेल्थ चाहिए, मनी चाहिए, टाइम चाहिए।
हाँ, तीनों है।
तो अभी मेरे पास तीनों है, मेरे पास इनफ टाइम है, इनफ पैसा है और फिटनेस है।
So true sir.
You seen the world, कितना ट्रैवलिंग करने में कितना एग्जॉशन होता है, चलना पड़ता है।
Yes,
आजकल तो एयरपोर्ट इतने बड़े बड़े हो गए हैं कि वहाँ चलना मुश्किल हो जाता है। दिल्ली मुंबई का एयरपोर्ट का देखा है क्या हाल है। अगर फिटनेस नहीं रही तो नहीं अच्छा होता है।
लवली सर. सो अगर ऑडियंस को दो तीन ऐसे टिप्स हम दे सकें कि एक आम इंसान अपने आप को फिट रहने के लिए क्या क्या प्रायोरिटी बना सकता है, क्या ध्यान रख सकता है।
पहली बात तो ये है कि फिट रहने के फ़ायदे क्या है, हेल्थ के फ़ायदे क्या है, ये देखो। मैंने एक गुनी गुरु के ऊपर ही पॉजिटिव हेल्थ करके प्रोग्राम रखा है जो लोगों के लिए फ्री हमने रखा है।
यस,
उसके बाद मैंने सब कुछ फंडा दिया है। तो जब तक आपके अंदर motivation नहीं होगा ना काम करने का, तब तक वो का करोगे ही नहीं।
राइट,
तो motivation कब आएगा? जब आपके सामने लिस्ट होगा कि अगर मेरी फिट बॉडी है तो मुझे इतने इतने फ़ायदे हैं, जो मैंने वो प्रोग्राम में गिना है कि आप फूड एंजॉय कर सकते हो, आप डांस डांस के शौकीन है तो डांस कर सकते हो, स्पोर्ट्स के शौकीन है तो स्पोर्ट्स कर सकते हो, मेरे जैसा ट्रैवलिंग का शौक है तो वो कर सकते हो, आपको लोगों की सेवा करनी है तो भी फिटनेस चाहिए। ऐसे ही बॉडी में से पॉजिटिव सिग्नल के लिए चाहिए, सेक्स एंजॉय करने के लिए आपको हेल्थ चाहिए, गुड हेल्थ चाहिए। वैसे पचास फ़ायदे हैं जो हेल्दी बॉडी से मिलता है। जैसे आपकी बॉडी ख़राब हो गई है, पचास फ़ायदे आपके कैंसिल हो जाते हैं एक गलती की वजह से।
सो ट्रू,
तो सबको पहले बोलता हूँ कि फ़ायदे का लिस्ट बना के रखो तो आपको एक motivation रहेगा। एक आ गया motivation वाई, इसके बाद आएगा हाउ, कैसे करना है कि how I can remain fit.
तो सबसे पहले पहले ऐसा मानते थे कि healthy body is a healthy mind. अभी उल्टा हो गया, healthy mind is a healthy body, body is the manifestation of mind. तो अगर आपका माइंड पॉजिटिव है, हेल्दी है, यंगस्टर जैसा फील करते हो, यंगस्टर जैसा सोचते हो, यंगस्टर जैसा गोल रखते हो, काम करते हो, जैसे कोई यंगस्टर भी अफ्रीका, अभी मेरा अमेज़न जंगल बाकी है, अगले साल मैं अमेज़न के जंगल में ट्रैकिंग के लिए जा रहा हूँ, तो यंगस्टर जैसे गोल रखते हो ना, तो माइंड के वो सिग्नल बॉडी में जाते हैं।
Right, ट्रू,
तो healthy mind as a healthy body, not that healthy body as a healthy mind. तो मैं सबको ये कहता हूँ हेल्दी माइंड रखो। और आपके जैसे यंगस्टर लोगों के साथ काम करता हूँ तो मुझे कभी वो बूढ़े वाला विचार ही नहीं आता कि अब तो मेरा क्या होगा। और बॉडी में एक भी अभी तक ऑपरेशन नहीं हुआ है, एक भी बीमारी नहीं है, डायबिटीज नहीं है, ब्लड प्रेशर नहीं है, अभी मोतिया स्टार्ट नहीं हुआ, स्टेन नहीं बिठाया, जॉइंट रिप्लेसमेंट नहीं किया, प्रोस्टेट नहीं बढ़ा हुआ, ये सभी जो सिक्सटी के बाद शुरू हो जाता है, एक भी बीमारी नहीं आई बिकॉज ऑफ पॉजिटिव माइंड इसके लिए।
lovely sir,
तो पहली बात है आपका वाई स्ट्रॉन्ग करो, देन हाउ को समझो। और जब वाई स्ट्रॉन्ग है और हाउ स्ट्रॉन्ग है ना, तो हाउ वाली चीज़ों में इम्प्लीमेंट करने में आपको ये motivation रहेगा कि मुझे ये फिट रहना है, तो तब आप फिट रहोगे। तो मेरे जैसा तो दो तीन घंटा निकालोगे। मैं अभी राकेश झुनझुनवाला का जो एग्जाम्पल है सबको दुनिया को मालूम है कि फोर्टी फाइव थाउजेंड, अभी मैंने कल सुना सिक्सटी थाउजेंड अभी उसकी नेटवर्थ हो गई, बाद में बढ़ गई, वो कोई कम नहीं कह सकते, सिक्सटी थाउजेंड करोड़, और दुनिया छोड़ के जाना पड़ा क्योंकि हेल्थ को निगलेक्ट किया।
राइट, six thousand crore, yes yes
यानी एडमिटेड पब्लिकली कि मैंने हेल्थ को निगलेक्ट किया, ये मेरी सबसे बड़ी गलती थी। अब इतने एग्जाम्पल देखने के बाद भी लोग क्यों नहीं समझते ये मुझे समझ में नहीं आया, फिर भी हेल्थ को निगलेक्ट करते हैं लोग। तो मैं सभी दर्शकों को कहूँगा कि देखो मैं सेवेंटी थ्री में फिट हूँ, फिट और रह के दिखाऊँगा। मुझे लोग बोलते हैं कि दस साल के पहले दिख रहे थे, उससे अभी ज़्यादा फिट दिख रहे हैं, यंग दिख रहे हैं, ज़्यादा एनर्जी।
यस, ज़्यादा एनर्जेटिक, ज़्यादा यंग,
तो वो सिर्फ भगवान के आशीर्वाद से नहीं है, उसके लिए मैं मेहनत करता हूँ। मेरा वाई एंड हाउ स्ट्रॉन्ग है। एंड बीइंग ए डॉक्टर मुझे मुझे मालूम है कि बॉडी क्या मांगती है। देखिए बॉडी हर चीज़ का सिग्नल देती है आपको, और हम जैसा ही सिग्नल को निगलेक्ट करते हैं ना, बॉडी हमें बदला लेने का शुरू कर देती है। जैसे प्यास लगती है, हम पानी नहीं पीते तो बॉडी का इंसल्ट है कि वो पानी मांग रही है, डिहाइड्रेशन है, आप देते नहीं हैं, तो बॉडी में नुकसान तो होगा। भूख लगती है, आप खाना नहीं खाते, उनको न्यूट्रिशन चाहिए, आप जंक फूड खाते हैं, उनको नींद चाहिए तो आप रात को दो दो बजे तक जागते रहते हो, तो बॉडी तो हिसाब रखेगी। बॉडी हर चीज़ का हिसाब रखती है, पूरा अकाउंट मेंटेन करती है। और जितना जवानी में आप उसको नुकसान करते हो ना, उतना बुढ़ापा बदले के साथ आपको देती है।
परेशान करेगी।
साठ के बाद शुरू हो जाता है, एक के बाद डॉक्टर का चक्कर। क्योंकि जवानी में जब आप सहन कर सकते थे तो आपने बॉडी को एब्यूज़ किया, जितना एब्यूज़ किया उतना बदला सिक्सटी के बाद लेगी। तो मैं बहुत जल्दी संभल गया हूँ। दूसरी बात है कि मेरा एमडी यानी स्पेशलाइजेशन प्रिवेंटिव मेडिसिन में है, यानी बीमारियों से कैसे बचना है, ये मेरा सब्जेक्ट था जो मैं मेडिकल कॉलेज में सिखाता था।
तो बेसिकली मेरा नॉलेज कोई भी इंसान से ज़्यादा रहेगा <laughs> कि how to prevent all this thing.
तो जैसा आपने कहा कि माइंड में यंग फील करना बहुत ज़रूरी है, और रिसेंटली अगर हम देखें तो जो माइंड रिलेटेड इश्यूज़ हैं, mental health के जो इश्यूज़ हैं, जैसे अभी भी आपने स्ट्रेस की बात की, तो ऐसे बहुत सारे इश्यूज़ बढ़ते जा रहे हैं करंट मॉडर्न वर्ल्ड के अंदर। इंडियन साइकाट्री सोसाइटी ये कह रही है कि 20% से ज़्यादा डिप्रेशन के केसेस बढ़ते जा रहे हैं, और स्पेशली कोरोना के बाद तो ये और ज़्यादा बढ़ गए हैं। तो आपको क्या लगता है कि क्या ऐसे कॉजेज़ हैं, ऐसा क्या पिछले 5-7 साल में चेंजेस आ रहे हैं जिसकी वजह से ये इश्यूज़ और ज़्यादा बढ़ रहे हैं?
Very good. देखिए, मैं मेडिकल कॉलेज में जब पढ़ता था तो ये चीज़ों को बहुत इंपॉर्टेंस नहीं दिया जाता था। तब तो कोलेरा, टाइफॉइड, मलेरिया, उसी चीज़ों को हमें सीख हमने सीखा है। और सभी की कुछ ना कुछ दवाई थी, एंटीबायोटिक था, ये था, वो था। मगर अभी मैं देख रहा हूँ तो वो कम होते जा रहा है क्योंकि हमारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ता जा रहा है, उसकी वजह से ये वाटर रिलेटेड डिजीज़ और एनवायरनमेंट रिलेटेड डिजीज़ कम होते जा रहे हैं।
जी।
मगर हमारी लाइफ इतनी कॉम्प्लिकेटेड हो गई है सिटी लाइफ में आके, उसकी वजह से काम, बिजनेस, ये सभी चीज़ें, कंपटीशन, ये इतना स्ट्रेसफुल हो गई है कि ये सभी स्ट्रेस की वजह से होती है। तो जब तक स्ट्रेस को मैनेज करना नहीं जानेंगे तब तक ये बीमारियों के हम शिकार बनते रहेंगे।
जी।
और स्ट्रेस की वजह से एक और प्रॉब्लम है रिलेशनशिप के इश्यू। मैंने कहीं पढ़ा था 45% डाइवोर्स रेट हो गया है अभी। और जब आपके रिलेशनशिप ट्रेंड रहती है तो उसका जो स्ट्रेस रहता है ना, वो बाकी की बीमारी पैदा कर देती है बॉडी में।
True sir.
तो एक विशियस साइकिल चालू होता है कि आप एकदम हाई फाई सोसाइटी में रहते हैं, बंगलों में रहते हैं, मर्सिडीज़ कार है, धीरे धीरे आपका वाइफ के साथ, बच्चों के साथ रिलेशनशिप बिगड़ता है, उसकी वजह से स्ट्रेस आता है, स्ट्रेस की वजह से आपका हेल्थ के ऊपर इफेक्ट होती है और वही बिगड़ी हुई हेल्थ आपका बिजनेस भी ख़राब करता है। तो एक विशियस साइकिल में आदमी पड़ जाता है और फिर उनका ये जो राकेश झुनझुनवाला का हालत हुआ ऐसा ही होता है कि सक्सेसफुल बिजनेसमैन होने के बावजूद भी लाइफ में वो फेल हो गया। तो मैं सभी को कहता हूँ सक्सेसफुल बिजनेसमैन बनो, मगर सक्सेसफुल लाइफ तो ब-, अ, करके दिखाओ, जी के बताओ। आपकी फैमिली साथ में होनी चाहिए, आपकी हेल्थ अच्छी होनी चाहिए, सब कुछ अच्छी होनी चाहिए।
राइट.
तो यूजुअली बैलेंसिंग की बात करता हूँ कि लाइफ में बैलेंसिंग बहुत ज़रूरी है, जो बहुत कम लोग करते हैं। तो मैं दर्शकों को भी यही कहूँगा कि लाइफ में सुखी होने का रास्ता है कि आप लाइफ को बैलेंस करें। हमारे चार जो पहलू होते हैं, फिजिकल, मेंटल, सोशल, स्पिरिचुअल, अगर उसको बैलेंस में रखोगे ना तो लाइफ को बेस्ट एंजॉय करोगे और जो आपको हैप्पीनेस चाहिए वो भी उसमें से मिल जाएगी।
Lovely sir. So subconscious mind पे आप बहुत डिटेल में बात करते हैं। आई थिंक भारत में सबसे ज़्यादा आप ही ने सबकॉन्शियस माइंड पे लिखा भी है, बात भी की है। तो हीलिंग में स्पेशली चाहे फिजिकल हीलिंग हो चाहे मेंटल हीलिंग हो, इसमें सबकॉन्शियस माइंड का क्या रोल होता है? क्या लोग सबकॉन्शियस माइंड की प्रैक्टिसेस के ज़रिए खुद को हील कर सकते हैं?
देखिए, पहली बात यह है कि हमारे दो माइंड होते हैं, एक कॉन्शियस माइंड, एक सबकॉन्शियस माइंड। कॉन्शियस माइंड का काम होता है thinking, logic, analysis, interpretation, judgement, decision, selection, action, will power, ये सब उनका होता है। सबकॉन्शियस माइंड बॉडी पूरी का कंट्रोलर है।
जैसे कोई कंपनी के अंदर मेंटेनेंस डिपार्टमेंट होता है, मेंटेनेंस इंजीनियर होता है, और कभी कंपनी में कोई भी फॉल्ट होता है तो मेंटेनेंस इंजीनियर को इन्फॉर्मेशन दी जाती है, वो अपने टेक्नीशियन को टूल्स के साथ भेजते हैं, वो रिपेयर करके आते हैं, प्लम्बिंग का कोई हो, इलेक्ट्रिक का प्रॉब्लम हो, सिविल वर्क हो। वैसे ही भगवान ने हमारे बॉडी में एक मेंटेनेंस डिपार्टमेंट बनाया है जिसका इंचार्ज सबकॉन्शियस माइंड है। जब भी बॉडी में कोई डैमेजेस होती है तो सबकॉन्शियस माइंड के पास मैसेज जाता है और वो अपने टेक्नीशियन को भेज के सब रिपेयर करवाता है। मगर सबकॉन्शियस माइंड अगर हेल्दी है तो ये सब कुछ कर पाएगा। सबकॉन्शियस माइंड खुद ही बीमार है तो ये कुछ नहीं कर पाएगा, मेंटेनेंस इंजीनियर है तो। अब सबकॉन्शियस माइंड को हेल्दी रखने के लिए क्या करना है? एक तो पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड रखना है, जो मैं हमेशा मेरे प्रोग्राम में सिखाता हूँ। पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड में पहली चीज़ आती है पॉजिटिव थिंकिंग। जब हम पॉजिटिव थिंकिंग करते हैं तो हमारे अंदर से पॉजिटिव वाइब्रेशन पैदा होते हैं, जो बॉडी को हीलिंग के लिए ज़रूरी है, सबकॉन्शियस माइंड को हेल्दी रखने के लिए ज़रूरी है। तो पहला तो पॉजिटिव थिंकिंग करना है। दूसरा होता है हर इंसान में पॉजिटिव पॉइंट देखने हैं, नेगेटिव नहीं देखने हैं। मेरे प्रोग्राम में हमेशा मैं रावण का एग्जाम्पल देता हूँ, आपने शायद सुना होगा कि नहीं, कि मैं सबको पूछता हूँ अपने बेटे का नाम किसी ने रावण रखा तो सब बोले नहीं। ला क्यों? तो बोले वो तो बुरा आदमी था। फिर मैं उसको पूछता हूँ चलो बुरा था मान लिया, उसमें कोई अच्छा ही नहीं थे? बोले थी ना। फिर बोला गिनाओ, तो दस फायदे, दस उसके अच्छाई बताते हैं। शिव भक्त था, बलवान था, ज्ञानी था, गुड एडमिनिस्ट्रेटर था, चारित्रवान था, सब कुछ था। फिर मैं लोगों को पूछता हूँ बताओ इसमें से कौन सी क्वालिटी आपके अंदर है, जो रावण की इतनी क्वालिटी गिनाई जिसको आप राक्षस मानते हैं, कौन सी क्वालिटी आपके अंदर है? एक भी नहीं है। फिर भी आप उनको राक्षस कहते हैं, खुद को अच्छे कहते हैं।
<laughs>
और मैं ये कहता हूँ कि मैं रावण की दलाली नहीं कर रहा हूँ, मगर ये बताना चाहता हूँ कि अगर रावण में से अच्छे पॉइंट ढूंढ सकते हैं तो अपने वाइफ में से, हस्बैंड में से, भाई में से, बहन में से, एम्प्लॉय में से नहीं ढूंढ सकते, मगर हम नहीं ढूंढते।
क्या बात है सर।
So this is called positive mental attitude. Positive mental attitude की दूसरी चीज़ है कि भगवान ने हमें जो दिया है उसे बार बार याद कर उसका शुक्रिया अदा करें।
जी।
जैसे मेरे पार्टनर थे राजीव बलानी पहले, अब हमारे दोनों में क्या फ़र्क था, मेरा कन्विंसिंग पावर अच्छा था और उनका गला अच्छा था, आवाज़ अच्छी थी।
जी।
मेरा आवाज़ बिल्कुल अच्छा नहीं था, मैं कभी स्टेज पे गाता नहीं था और वही गाते थे और लोग तालियां बजाते थे। तो मैं ये ये चीज़ का अफसोस करूँ कि भगवान ने मुझे अच्छा गला नहीं दिया, नहीं, मैं ये चीज़ को देखता हूँ कि मेरा कन्विंसिंग पावर कितना ज़बरदस्त है कि मैं जब बोलता हूँ तो लोग चुपचाप सुनते हैं। तो मैं मेरे पॉजिटिव पॉइंट पे फोकस करता था, नहीं कि मेरा गला अच्छा नहीं है, राजीव भाई जितना मेरा गला अच्छा रहता तो मेरा कितना फ़ायदा होता था। तो this is called positive mental attitude. तीसरी बात है, ज़िंदगी में जो भी कुछ होता है उसमें से जो अच्छा हुआ वही ढूंढना है। जैसे अभी कोरोना आया तो कोरोना में मैंने एक आइडिया किया था, thank you corona thank you lockdown, ऐसा करके प्रोग्राम बनाया और वेबिनार शुरू किया। अब देखिए कोरोना में क्या फ़ायदा होता है मैं लोगों को समझाता था, जबकि कोरोना के बारे में किसी को फ़ायदा दिख ही नहीं रहा था। मेरे बहुत सारे रिकॉर्डेड प्रोग्राम है, thank you corona thank you lockdown. तो ये मेरा नज़रिया था कि मैं पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड वाला हूँ, उसमें भी मैं फ़ायदा ढूंढता था।
जी।
तो हमारे जीवन में जो भी घटना बनती है उसमें से फ़ायदा ढूंढने की आदत, हमेशा पॉजिटिव विचार करने की आदत, भगवान ने हमें दिया है उसमें अच्छी चीज़ के देखने की आदत, ये सब चीज़ों को कहते हैं पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड। जितना ज़्यादा पॉजिटिव माइंड रहेगा ना, इतना बॉडी पॉजिटिव रहेगा। तो पहला फंडा है कि बॉडी माइंड को पॉजिटिव रखो।
जी।
दूसरी बात है कि आजकल सबको मालूम है कि हमारी बॉडी एसिडिक मीडियम में बीमार रहती है और अल्कलाइन मीडियम में वो हेल्दी रहती है। तो बॉडी को जितना अल्कलाइन रखोगे उतना अच्छा है। तो बॉडी को अल्कलाइन कौन रखता है? हमारा फूड एंड वाटर। तो आप अपना फूड और वाटर की क्वालिटी चेक करो। आपको चाहिए तो गूगल पे मिल जाएगा, लिखो अल्कलाइन फूड तो लिस्ट मिलेगा। तो always eat alkaline food and alkaline water. उसके बारे में भी गूगल पे इंफॉर्मेशन है। तो बॉडी को जितना केमिकली आप अल्कलाइन रखोगे उतना बॉडी अच्छा काम करेगा। तीसरी बात है कि बॉडी के हर सिग्नल को समझ के उसको रिस्पेक्ट करो। नींद आती है तो सो जाओ, भूख लगती है तो खाना खा लो, आपको नींद प्यास लगती है तो पानी पी लो, जब आपको टेंशन आता है तो meditation करो तो आपका स्ट्रेस रिलीव हो जाएगा। तो बॉडी को जितना अच्छा ट्रीटमेंट करोगे, पालोगे, अपने आप को पेम्परिंग करो। मैं रेगुलरली स्पा में जाता हूँ, शिरोधारा करवाता हूँ, बॉडी मसाज करवाता हूँ, सब कुछ करवाता हूँ, ताकि बॉडी को पेम्परिंग भी बहुत ज़रूरी है। प्यार, जितना प्यार से रखोगे इतना अच्छा काम करेंगे सर।
क्या बात है।
फूड की क्वालिटी देखो कि उसमें आपके कोई डेफिशिएंसी नहीं है। जैसे आजकल बी ट्वेल्व डी थ्री बहुत कॉमन हो चुकी है डेफिशिएंसी।
यस, बहुत डेफिशिएंसी है।
तो मुझे भी जैसे ही आइडिया है तो मैंने चेक करवाया तो मेरा दोनों कम था, तो मैंने बी ट्वेल्व की गोली चालू कर दी, डी थ्री की गोली चालू कर दी। तो जो भी सप्लीमेंट की ये ज़माने के हिसाब से ज़रूरत है आप खाते रहिए, जो मैं खाता रहता हूँ। तो ये सब चीज़ें करने से क्या होता है, पहले तो हेल्थ कॉन्शियस बनना बहुत ज़रूरी है। हाँ, और प्रायोरिटी हेल्थ को देना है।
प्रायोरिटीज़ को बनाना ज़रूरी है।
और मैंने देखा है जो चीज़ को प्रायोरिटी दिया ना वो काम करते हैं। दूसरी, आप सबकॉन्शियस माइंड की बात कर रहे थे, तो सबकॉन्शियस माइंड को जितना पॉजिटिव वाइब्रेशन भेजना है ना वो कॉन्शियस माइंड से जाता है। जो मैंने कहा कि ये सब चीज़ें करने से होता है, क्योंकि पॉजिटिव एटीट्यूड, पॉजिटिव थिंकिंग, ये तो कॉन्शियस माइंड का काम है।
राइट,
तो conscious mind positive subconscious mind को रखेगा तो सबकॉन्शियस माइंड हीलिंग को अच्छा करेगा। दूसरी बात है कि सबकॉन्शियस माइंड का आप हेल्थ के लिए प्रोग्रामिंग भी कर सकते हैं। Subconscious mind is like a programmable computer. उसमें सिकनेस का प्रोग्रामिंग पड़ा है तो सिकनेस बाहर आती रहेगी, पॉजिटिव हेल्थ का प्रोग्रामिंग रखा है तो पॉजिटिव हेल्थ बाहर आएगी। तो आपको पॉजिटिव हेल्थ के लिए सबकॉन्शियस माइंड का प्रोग्रामिंग करना है। मैं हमेशा कहता हूँ subconscious mind is a programmable computer और उसकी पांच लैंग्वेज है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। उसमें पहली लैंग्वेज है पावर ऑफ इंटेंशन, जो वाई एंड आर की किताब है कि आप एक इंटेंशन क्रिएट करो कि मुझे सौ साल तंदुरुस्त रहना है, तो आपने पहली लैंग्वेज तो यूज़ कर लिया।
इंटेंशन,
दूसरी लैंग्वेज है आइडेंटिफिकेशन, यानी आप कोई कोई फिट इंसान को रोल मॉडल बना दो। जैसे आदमी के लिए सलमान खान हो सकता है, लेडीज़ के लिए शिल्पा शेट्टी या भाग्यश्री या रेखा हो सकती है। तो क्या है कि सबकॉन्शियस माइंड को आप रेडीमेड पिक्चर दे देते हैं कि मुझे इनका जैसा बनना है, तो सबकॉन्शियस माइंड वो जो रोल मॉडल है वैसा जैसा आपको बनाने के काम में लग जाता है। तो दूसरी लैंग्वेज है आइडेंटिफिकेशन। तीसरी है विजुअलाइजेशन। और तो जो आप अपना एक जो फिटनेस वाला बॉडी वाला विजुअल बोर्ड बना के दीवार पे लगाओ और डेली उसके सामने देख के फिर आंखें बंद करके विजुअलाइज करो कि ये बॉडी के साथ मैं घूम रहा हूँ। तो तीसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आ गई सबकॉन्शियस माइंड में।
विजुअलाइजेशन
चौथी आती है एफर्मेशन, ये भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। तो एक बहुत बड़ा फेमस एफर्मेशन है एमिली कू का, वियनी के साइकोलॉजिस्ट थी, day by day in every way I am getting better and better. ये world famous positive affirmation health के लिए। तो डेली सुबह में तीन बार बोलो, day by day in every way I am getting better and better. ये हो गया चौथी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। और पांचवी, feel like a healthy person. Feeling is also a programming language. तो फीलिंग डेवलप करो डेली। आप दौड़ के जाओगे स्टेज के ऊपर तो वो फिटनेस की फीलिंग आएगी ऐसा, चलोगे कुछ ऐसा काम करोगे तो ये फील करना है आपको। तो अगर हेल्दी रहना है और सबकॉन्शियस माइंड का हेल्प लेके हेल्दी रहना है, क्योंकि बॉडी का विकास, बॉडी का मेंटेनेंस सब कुछ सबकॉन्शियस माइंड के कंट्रोल में है, तो सबकॉन्शियस माइंड के थ्रू ही आपको रिजल्ट मिलेगा। और ये पांच के पांच प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज़ करने से जो मैं कर रहा हूँ, तो फिर ऑटोमेटिकली आपका हेल्दी बॉडी बनना शुरू होगा। अब कैसे होगा? आपने सबकॉन्शियस माइंड को ये सब ऑर्डर तो दे दिया, अब सबकॉन्शियस माइंड क्या करेगा? दो चीज़ करेगा। आपको कैसे हेल्दी बनना है उसका रास्ता दिखाएगा, यानी कहीं ना कहीं से आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी, कोई गुरु मिल जाएगा कि ये योगा अच्छा सिखाता है, ये ये अच्छा सिखाता है, और फिर आपको इंट्यूशन से बताएगा कि इनका ज्वाइन कर ले, ये तुम्हें हेल्दी रख सकता है। फिर आपको मैचिंग एक्शन लेना पड़ेगा। तो दो चीज़ के लिए, कहाँ एक्शन, कहाँ डिसीजन लेना और आ, किसका भरोसा करना, ये इंट्यूशन के जरिए बताएगा। इंट्यूशन इज़ ए जीपीएस हमारे आत्मा का। तो मुझे डेली मॉर्निंग में बहुत सारे इंट्यूशन आते रहते हैं, तो फॉलो योर इंट्यूशन। आपने एक बार सबकॉन्शियस माइंड को एनरिच कर दिया कि बस मुझे हेल्थ को टॉप बनानी है, तो आपको हेल्दी रहने के लिए क्या क्या करना चाहिए किसी को पूछने की ज़रूरत नहीं, इंट्यूशन चालू हो जाएगा। सुबह में उठते
अपने आप ही ऑप्शंस मिलने लगेंगे, रिसोर्स मिलने लगेंगे।
मिल ऑटोमेटिक मिलने लगेंगे, और ऐसे आदमी आपके कांटेक्ट में आएंगे जो आपको हेल्दी बनने में हेल्प कर सकते हैं। ऐसा होता है। And then you take the action और आप हेल्दी रहोगे।
तो सर आपने एक तो कहा कि इंट्यूशन के ज़रिए आपको सबकॉन्शियस गाइड करता है, और भी क्या लैंग्वेजेस हैं जिनके ज़रिए सबकॉन्शियस गाइड करता है हमें, कि हमने एक बार सबकॉन्शियस में फीड कर दिया?
चा, एक्चुअली चा, हाँ एक्चुअली चार लैंग्वेज है। देखिए लैंग्वेज दो टाइप की होती है, एक कॉन्शियस टू सबकॉन्शियस, यानी कॉन्शियस माइंड सबकॉन्शियस माइंड को प्रोग्रामिंग के लिए जो यूज़ करते हैं वो जो मैंने बताई पांच। अब सबकॉन्शियस माइंड कॉन्शियस माइंड को गाइड करना चाहता है, फीडबैक देना चाहता है, तो उसके भी चार लैंग्वेज है।
उसमें एक हमने बात किया इंट्यूशन। इंट्यूशन यानी आप सुबह में जब फ्री होते हैं, जब वॉशरूम में होते हैं तो आपको नए नए आइडिया आते ही रहते हैं, देखना आप नोटिस करना, ठीक है।
जी।
मैं तो वास्तु वाले को पूछता हूँ कि तुम ये टॉयलेट को क्यों नेगेटिव बोलते हो? मुझे सबसे बेस्ट आइडिया टॉयलेट में आता है और तुम बोलते हो नेगेटिव है ये ये तो मुझे समझ में नहीं आता। मुझे जितना मंदिर में नहीं आता है उससे ज़्यादा इंट्यूशन मुझे टॉयलेट में आता है। और मैं सबको चैलेंज करता हूँ, कोशिश करो कल सुबह उठ के जब टॉयलेट में है ना तो कौन से कौन से विचार आता है, देखो कितने सारे इंट्यूशन आते हैं जो आपको जीवन में नेक्स्ट लेवल पे लेके जाते हैं।
क्या बात है। सो ट्रू सर.
तो मुझे तो ये अजीब लगता है कि ऐसा क्यों बनाया गया है। तो इंट्यूशन यानी सुबह में ऑटोमेटिक जो आइडियाज़ आते हैं वो। दूसरा होता है ड्रीम। ड्रीम में बहुत सारे आइडियाज़ आते हैं जो सबकॉन्शियस माइंड की तरफ से होता है। इंसुलिन की शोध ड्रीम में हुई है, बेंजीन रिंग का स्ट्रक्चर रिंग में ढूंढा गया है, फिर आइंस्टाइन का सापेक्षवाद ड्रीम में ढूंढा गया है, सिलाई मशीन की सुई ड्रीम में ढूंढी गई है। जब चर्चिल सेकंड वर्ल्ड वॉर को लीड कर रहा था तब उसको ड्रीम में ही सब आता था कि उनको नेक्स्ट स्ट्रेटेजी क्या करनी है। टीपू सुल्तान को भी आता था, ये सब रिकॉर्डेड है सब चीज़ें।
राइट.
तो ड्रीम इज़ बिगेस्ट गाइड. तो कभी भी कोई ड्रीम आता है तो उसको ऐसा लाइटली नहीं लेना चाहिए, आपको सोच समझ के उसके ऊपर विचार करके फिर उसको छोड़ना चाहिए। तो dream is a second language. Third होती है हंचिस। हंचिस यानी एक ही विचार आपको बार बार आता है, जब तक आप ये उसको अप्लाई नहीं करोगे ना, ये विचार आपको छोड़ेगा ही नहीं।
Continuously आता रहता है।
जैसे मेरा ये ट्रेनिंग का पार्ट चलने लगा तो मुझे हंचिस आते थे, नौकरी छोड़ दे, नौकरी छोड़ दे, तुझे क्या ज़रूरत है। इतने हंचिस आने लगे कि मैं जब तक नौकरी नहीं छोड़ा तब तक डेली कंपल्सिव थॉट आते थे, नौकरी छोड़, नौकरी छोड़, नौकरी छोड़। और मैंने नौकरी छोड़ दी, वो बंद हो गया ऑटोमेटिक। सबकॉन्शियस माइंड मुझे गाइड कर रहा था। अब देखिए मुझे लोग बोलते थे नहीं तुम रहोगे तो पेंशन मिलेगा। मैं चार साल अगर और नौकरी करता ना, आज मुझे लाख रुपये का महीने का पेंशन जीव तब तक मिलता था। मैं फिर भी मैंने छोड़ दी, मगर उससे ज़्यादा आज मुझे रॉयल्टी मिल रही है जो मेरे मरने के बाद भी मिलेगी। अगर वो छोड़ता नहीं था तो मैंने इतनी सारी किताबें लिखी, ये सब प्रोडक्शन का रॉयल्टी नहीं मिलता था।
सो ट्रू.
मगर हंचिस आया और मैंने छोड़ दिया। एक होता है फ्लैश। फ्लैश यानी फ्लैश न्यूज़ आता है ना, एकदम अचानक हम काम में बिजी और एक नया न्यूज़ आ जाता है, इसको फ्लैश कहते हैं।
यस.
तो ऐसा मेरे साथ बहुत बार आता है। ये तथास्तु वाला कंसेप्ट आज से बीस साल पहले सूरत में मैं एक स्टेज प्रोग्राम दे रहा था और ये समझा रहा था, अचानक याद आया कि तथास्तु का कंसेप्ट करे कि भगवान हर चीज़ के ऊपर तथास्तु करते हैं।
जी।
बस आपको कहाँ तथास्तु करवाना है वो डिसाइड करना है। हम सोचते हैं उसके ऊपर तथास्तु करते हैं, हम बोलते हैं उसके ऊपर तथास्तु करते हैं, और जो हम मानते हैं उसके ऊपर तथास्तु करते हैं। यानी हम जैसा सोचेंगे वैसा रिजल्ट मिलेगा, जैसा बोलेंगे ऐसा रिजल्ट मिलेगा, और जैसा जैसी हमारी मान्यता रहती है वैसे हमें रिजल्ट मिलता है।
मानते हैं, बिलीव करेंगे। जी।
तो ये कंसेप्ट मैंने स्टेज पे एकदम बोल दिया, मुझे आया, और बाद में सोचा यार ये तो मैंने कहीं पढ़ा नहीं है, कहाँ से आ गया, और अचानक आ गया और लोगों को बहुत पसंद आया। अभी भी लोग याद करते हैं, उसके ऊपर तो फिल्म भी बनी तथास्तु।
बहुत पॉपुलर भी है, आज भी लोग यूज़ कर।
फिर मेरे एक स्टूडेंट ने ही एक किताब लिखी है तथास्तु करके, जो मुझे इंट्यूशन से आया था।
<laughs>
एक बार मैं साउथ अफ्रीका में थे, जोहान्सबर्ग में, वहाँ का बेस्ट चैनल है S A B C three, South African Broadcasting Corporation channel three. वहाँ पे टॉक शो था, जैसे वहाँ ओपरा विनफ्रे है अमेरिका में, वैसे अफ्रीका में एक नवलीन करके। अचानक मुझे उनका कॉल आ गया कि तुम इंटरव्यू दो इंट्यूशन के ऊपर। दो गोरे लोग थे, मैं अकेला इंडियन था। अब इंट्यूशन के बारे में ज़्यादा मालूम नहीं था, मगर इंट्यूशन आने लगा क्या करे, तो जल्दी से तभी इंटरनेट स्टार्ट हुआ था, तो मैं जल्दी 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 इंटरनेट से ढूंढा, सब तैयारी किया, वहाँ चला गया मैं इंट्यूशन के ऊपर लेक्चर देने के लिए। दो गोरे लोग और मैं अकेला, पहली बार इतना बड़ा स्टूडियो। मैं आँख बंद करके विजुलाइज करके गया, यार भगवान वहाँ पे अच्छे अच्छे जवाब देना मुझे, अंदर से जो पूछेगा। पहली बार मैंने कभी इंग्लिश में इंटरव्यू नहीं दिया था, वो भी लाइव शो था, पब्लिक पूछ रही थी और मैं जवाब दे रहा था पूरे अफ्रीका कॉन्टिनेंट से। मैंने मेरी यूट्यूब पे रखा है ये इंटरव्यू, अभी भी है। और जैसे जैसे सवाल आते थे मुझे जवाब का इंट्यूशन आता था, और टॉपिक का नाम भी इंट्यूशन था, और पूरा इंटरव्यू अच्छा हो गया, सबको मज़ा आया। तो मेरी लाइफ में तो इंट्यूशन ने इतना बड़ा रोल किया है कि अनइमेजिनेबल। तो फ्लैश यानी अचानक जो विचार आते हैं, जो मैंने तथास्तु वाली बात की, वो मुझे फ्लैश से आई। ये पूरा मैंने मन और जीवन दिया, वो पूरा इंट्यूशन के ऊपर दिया।
तो ये फ्लैश और इंट्यूशन में सर कुछ डिफरेंस होता है या दोनों हाँ। एक तरीके से होता है?
इंट्यूशन जब हमारा शांत मन रहता है, हम बिल्कुल निष्क्रिय रहते हैं, तब आता है। मॉर्निंग में हमारा शांत मन रहता है। हमारी फ्रीक्वेंसी टेबल हम अगर दिखा सकते हैं अगर पर्दे के ऊपर, तो हमारा जो चार फ्रीक्वेंसी होता है, थीटा, अल्फा, बीटा, डेल्टा, ये जो चार लेवल होता है, उसमें जितनी कम फ्रीक्वेंसी रहेगी ना, वो कम फ्रीक्वेंसी पे इंट्यूशन ज़्यादा रहता है। मगर फ्लैश कभी भी आ सकता है, आप कितना भी बिजी हो, मान लो आप ऑफिस में कुछ काम कर रहे हो और अचानक एक विचार आ गया, अरे यार उसको फ़ोन करने का बाकी है, वो फ्लैश आ गया आपको, और वो आपको सबकॉन्शियस माइंड ने इसलिए भेजा कि उसमें आपका कुछ भला है।
ओके। हाँ। ओके। तो यानी कि बीटा वाली स्टेट में भी फ्लैश बीटा में भी आ सकता है, लेकिन इंट्यूशन जो है वो या तो अल्फा और उसमें
हाँ, बीटा में भी आता है, हाँ। हाँ, बीटा में नीचे के लेवल पे या अल्फा में आता है। अब हम सुबह उठते हैं ना, तो हम नेचुरली अल्फा स्टेट में होते हैं, तो हम वॉशरूम में रहते हैं तो अभी हमारा एक्टिवेट नहीं होता है जो लेवल, इसलिए क्या होता है अल्फा में रहते हैं तो इंट्यूशन तब आता है, वो तो बीटा लेवल पे आते हैं।
जी। या कई बार आसमान में बिजली चमक के थोड़ी देर के लिए, हाँ।
बिजली चमक क्या फ्लैश इज लाइक ए बिजली चमकना। Intuition will be a flow, पानी का जैसा नल में से पानी आता है ना, ऐसा नए नए आइडिया आता रहता है, चलता ही रहता है, वो आपका चालू ही रहेगा, ज़बरदस्त चालू रहेगा।
अच्छा, वो फ्लो में चलता रहेगा।
और मैं तो कहता हूँ दुनिया में एक ही चीज़ सीख लो, अपने इंट्यूशन को फॉलो करना। सबको इंट्यूशन आता है मगर लोगों को पता ही नहीं है। और पूरी दुनिया में इंट्यूशन के ऊपर सिर्फ मेरी ही किताब है, एक ही है, मगर अनफॉर्चुनेटली वो गुजराती में इतने लोगों के पास ज़्यादा पहुंची नहीं है। इंट्यूशन के ऊपर मैंने किताब लिखी है, पूरी किताब का नाम ही इंट्यूशन है।
तो इंट्यूशन क्या कोई डेवलप भी किया जा सकता है, ये नेचुरली होता है इसको?
या या या, या बहुत सारी एक्सरसाइज है इंट्यूशन डेवलप करने की, बहुत सारी एक्सरसाइज है।
जी।
और जितना जितना अवेयरनेस करोगे और उसकी प्रैक्टिस करोगे, इतना आपका इंट्यूशन बढ़ेगा।
फॉर एग्जाम्पल, पहले तो व्हाट इज़ इंट्यूशन, उसके लिए अवेयरनेस क्रिएट करो। दूसरी बात, ये कब आता है ये समझ लो। ये जब हम शांत रहते हैं तब आता है। रात को सोते सोते आ सकता है, मगर बेस्ट तो सुबह में आते हैं, क्योंकि रात को हम पूरा दिन का काम से थक जाते हैं तो वैसे फ्रीक्वेंसी हाई रहती है, तो कभी-कभी नहीं आता है। सुबह में तो फ्रीक्वेंसी लो रहती है, इसलिए आता है। दूसरी बात है कि वो जो विचार आएगा ना, विचार के ऊपर आपको विचार करना है, कभी मैं क्या सोच रहा था, क्या सोच रहा था, तो उसकी वजह से आपको पकड़ेगा, अरे ये तो मेरा इंट्यूशन था। दूसरी बात कि इंट्यूशन आपका प्रेजेंट सिचुएशन के रिलेटेड ही होगा। मान लो आप कोई नया प्रोग्राम की तैयारी कर रहे हैं, नया कोई बिजनेस का डील के लिए जा रहे हैं, तो उसमें क्या करना चाहिए उसके रिलेटेड ही आपको इंट्यूशन आना शुरू हो जाएगा।
ओके,
बिकॉज सबकॉन्शियस माइंड हमारा हमेशा भला चाहता है और ग्रोथ चाहता है। तो हमने एक बार उनको ग्रोथ प्लान बता दिया, हमारा जो गोल सेटिंग में या लाइफ के प्लानिंग में, कि हमें 10 साल में 15 साल में यहाँ तक ग्रोथ करनी है, तो उसके रिलेटेड आपको क्या क्या करना चाहिए उसके इंट्यूशन आपको डेली आएगा,
सो ट्रू सर. यानी कि अच्छा, ये बहुत अच्छा पॉइंट आपने क्लियर किया कि इंट्यूशन ज़्यादातर आपके जो प्रेजेंट गोल चल रहे हैं उन्हीं के अराउंड आएगा।
उनके सॉल्यूशन के रिलेशन में ही आएंगे सब।
ओके,
फ्लैश तो कोई भी आ सकता है, मगर ये तो पर्टिकुलरली इसके आएगा, क्योंकि सबकॉन्शियस माइंड आपको गाइड करके आपको बेस्ट जीवन देना चाहता है। सबसे बड़ा वेल विशर है हमारा सबकॉन्शियस माइंड, इसलिए हमेशा आपको सही रास्ता दिखाने की कोशिश करता है। मगर हम बुद्धू जैसे क्या है कि इंट्यूशन को समझते नहीं है और कोई दोस्त की या कोई एडवाइज़र की एडवाइस लेकर कहीं गलत जगह फंसते हैं। जैसे मैं हर्षद मेहता की तेज़ी में फंसा था, तब मुझे इंट्यूशन का पता रहता था, तब तो मुझे सबकॉन्शियस माइंड का नहीं पता था, तो मैं कभी भी शेयर मार्केट में नहीं जाता था।
तो इसमें सर इंट्यूशन को कैसे प्रॉपरली प्रोसेस करें, क्योंकि कई बार लोग इंट्यूशन को फॉलो करके कई बार गलत डिसीजन भी ले लेते हैं, कई बार रिस्क भी ले लेते हैं। तो क्या कोई मेथड है आइडेंटिफाई करने का कि ये सही इंट्यूशन है मेरा, और या फिर आगे भी हमें कुछ ध्यान रखना चाहिए?
तो इंट्यूशन नाम की चीज़ है, उससे अवेयरनेस क्रिएट करिए कि इंट्यूशन है वो एक सिग्नल है सबकॉन्शियस माइंड से। देन जितना मन को शांत रखने की कोशिश करोगे, यानी meditation करोगे, इतना ज़्यादा इंट्यूशन आएगा। जब विपसना में जाके 10 दिन बैठोगे ना, तो देखना ऐसे भर भर के आपको होलसेल में इंट्यूशन आएंगे, मगर वहाँ डायरी रखने नहीं देते ताकि आप लिख लो।
<laughs>
कभी कभी क्या होता है कि इंट्यूशन को आपको लिख लेना चाहिए, भूल जाते हैं, इतने सारे इंट्यूशन आते हैं ना कि भूल जाते हैं।
जी सर।
तो जितना ज़्यादा इंट्यूशन के अवेयरनेस क्रिएट करोगे ना, इतना ज़्यादा फ्लो भी बढ़ेगा इंट्यूशन का। Then you have to trust intuition, क्योंकि मैं कहता हूँ यू मस्ट ट्रस्ट इंट्यूशन कि इंट्यूशन सही है।
यस।
हाँ, अभी सही है कि गलत है उसका फैसला कैसे करना है। मान लो आपको इंट्यूशन दिया कि ये ऑफिस बेच के और कोई ऑफिस ले लो, इंट्यूशन आ गया।
जी। जी।
अब आप इसे कुछ सोचोगे तो अभी तो आपने बनाया है, इसके ऊपर बड़े बड़े सपने हैं, और आप सडनली इंट्यूशन कहे कि दूसरी ऑफिस ले लो। अब इंट्यूशन को निगलेक्ट भी नहीं करना है और आपको ये रिस्क भी नहीं लेना है। तो आप क्या करें कि इंट्यूशन के बेस पे एक डिसीजन ले लो कि हाँ मैं ये ऑफिस बेच के दूसरे बिल्डिंग में लूँगा, और 24 घंटे तक वेट करो।
कि आपका बॉडी सिग्नल क्या कहता है। अगर वो इंट्यूशन गलत था और आपका ये डिसीजन गलत है, चौबीस घंटे में ही आपके बॉडी सिग्नल से पता चल जाएगा कि आपका ये डिसीजन गलत था। Then you don't take action. Decision ले लिया मगर एक्शन चौबीस घंटे के बाद लो।
ओके,
आपका प्लेजेंट सेंसेशन आता है, आपका मूड अच्छा हो जाता है, आपका एकदम खुशी महसूस होने लगती है, फेस पे स्माइल आ जाता है। चौबीस घंटा तक ये स्माइल रहता है डिसीजन लेने के बाद, तो आपका डिसीजन सही है, एंडोर्स कर दो कि ये ये डिसीजन मैं लूँगा, अभी ये एक्शन लूँगा। डिसीजन तो ले लिया मगर डिसीजन के बाद 24 से 48 आवर का डिस्टेंस रखो and watch your body signal. रात को नींद कैसी आई, रात को नींद डिस्टर्ब हो गई, मान लो डिसीजन लिया ये ऑफिस बेचने का, तो अब इसका मतलब वो इंट्यूशन नहीं था, कुछ गलत फहमी थी, कुछ अलग था।
क्या बात है सर।
तो दिस इज द टेस्ट कि आप इसको बाद में इसके ऊपर अप्लाई करो। तो जैसे जैसे आप इनको ऑनर करोगे ना, वो आपका दोस्त बन जाएगा इंट्यूशन। आप कोई दोस्त ने आपको एडवाइस दिया, आपने उनकी मानी, तो दूसरी एडवाइस देने की उनको इच्छा होगी। आपने उसका निगलेक्ट किया तो बोलेगा यार कितनी बात कही, वो मानता ही नहीं है, तो एडवाइस देना बंद कर देगा। तो इंट्यूशन को जितना ऑनर करोगे ना आप, उतना वो आपको अच्छा अच्छा ज़्यादा ज़्यादा इंट्यूशन देना चालू करेगा।
तो ये सब आपने अपने बुक में दिया है, बट गुजराती में है वो।
सब कुछ दिया है। हाँ, अभी इंग्लिश हिंदी में किसी ने ट्रांसलेट करके रखी है, मगर इतना बिजी हूँ कि पाँच साल से वो मेरे कंप्यूटर में पड़ी है, प्रोफेशनल लोगों ने की है, मुझे चेक करके मार्केट में लानी है।
इसमें सर एक और आप कई बार लैंग्वेज में क्लेयरवॉयंस का भी जिक्र करते हैं, तो क्लेयरवॉयंस क्या है और वो इंट्यूशन कैसे रिलेटेड है?
क्लियर वॉइस तो आपको क्लियर कट चित्र दिखते हैं, कुछ घटना होने वाली है उसका एडवांस में आपको चित्र दिखता है, वार्निंग मिलती है।
ओके, तो फ्यूचर के बारे में होता है क्लेयर?
फ्यूचर का होता है यूजुअली, फ्यूचर में जो होने वाला है।
ओके
आपने कहो ना प्यार है देखा होगा तो उसमें उसका जो ऋतिक रोशन का एक्सीडेंट होता है उसके पहले अनित अमीषा पटेल को दिख जाता है कि ये होने वाला है।
ओके,
उसको बोलते भी है कि मेरा दिल कहता है तुम मत जाओ, कुछ होने वाला है, और ये मानता नहीं है मुझे कुछ नहीं होने वाला है, और एक्सीडेंट होता है, मर जाता है ऋतिक रोशन। ये इसको पूरा दिख जाता है एक्सीडेंट, क्लियर वंस होता है। तो इसको निगलेक्ट नहीं करनी चाहिए ऐसा।
राइट, ओके.
देखिए मुझे बहुत लोग बोलते हैं, कभी सपने में आता है कि इनकी डेथ हो गई और दूसरे दिन उनकी डेथ हो जाती है। मेरे पास ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल
मदर, मेरी मदर ही ऐसा एग्जांपल है, उनको रेगुलरली ऐसा होता है।
होता है ना।
जी।
एग्जैक्टली। तो डेथ दिखती है, इसका मतलब वो डेथ का चिन्ह पहले से ही आपको एडवांस में दिखा देते हैं। अब दो चीज़ होती है कि you can stop that death also.
Okay,
अगर आपको ये पता चल गया कि कल इनका डेथ होने वाला है तो आप उसके लिए प्रेयर कर लो लंबी उम्र के लिए, तो you can stop that incidence also. आपके पास ये भी पावर है।
ओके।
कितने लोगों ने मुझे बोला कि मुझे भूकंप दिख गया था, जो अभी आया था कच्छ में भूकंप आया था, बहुत लोग मुझे मिले, मगर उसको पता नहीं था कि ये क्या हो रहा है। बाद में दूसरे दिन भूकंप आया तब पता चला कि ये तो रात को ही मुझे दिख गया था सपने के अंदर। ऐसा होता है। तो क्लियर वॉन्स यानी पूरा सीन दिखा देता है खोल के,
तो इसके पीछे का कोई साइंस है सर, क्यों ऐसा होता है?
सबकॉन्शियस माइंड दिखा देता है आपको।
इसके पीछे का सबकॉन्शियस ही दिखा रहा है।
देखो सबकॉन्शियस माइंड के अंदर पूरा डेटाबेस पड़ा है, पास्ट का, प्रेजेंट का, फ्यूचर का।
ओके,
जितना आपका सबकॉन्शियस माइंड से ज़्यादा दोस्ती होगी कॉन्शियस माइंड और सबकॉन्शियस माइंड की जितनी क्लोजनेस बढ़ेगी, दोस्ती बढ़ेगी, उसका टू वे कम्युनिकेशन बढ़ेगा, उतना आपको सबकॉन्शियस माइंड सब बताएगा ना। आप उसको निगलेक्ट करते जाओगे तो कुछ नहीं होगा। तो हमें क्या करना है कि सबकॉन्शियस माइंड से दोस्ती करने की आदत डालनी है। जैसे ही आपने सबकॉन्शियस माइंड से दोस्ती करना शुरू किया ना, तो आपकी हर इच्छा पूरी होने लगेगी। और विजुअलाइजेशन की बात करूँ तो अभी मैं लास्ट थर्सडे को लास्ट थर्सडे को मैं बम्बई गया था। आज थर्सडे है शायद। मेरा फ्राइडे सैटरडे को बड़े बड़े अच्छे कॉर्पोरेट प्रोग्राम थे, ठीक है। और वो टाइम पे थर्सडे शाम को न्यूज़ में आया कि बहुत बारिश है बम्बई में, जम के बारिश है, ट्रैफिक जाम हो गया है और बहुत मुश्किल है। दो अगला दो दिन रेड अलर्ट है जब मेरा प्रोग्राम था, फ्राइडे सैटरडे, मैं लास्ट वीक की बात कर रहा हूँ। मैं अगले दिन रात को ज़बरदस्त बेड में सोचा था, विजुलाइज किया कि मेरा प्रोग्राम डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। दो दिन का रेड अलर्ट के बावजूद भी मैं विजुलाइज करता गया, क्योंकि मुझे सबकॉन्शियस माइंड पे भरोसा था। और पेपर का न्यूज़ देख लो, सब देख लो, वो दोनों दिन बारिश नहीं आई थी जबकि रेड अलर्ट था जब मैं बम्बई में था तब। देख लो, मैं अभी मैं सबको चैलेंज करता हूँ। थर्सडे का नाइट का न्यूज़ देख लो जिसमें रेड अलर्ट का बहुत बम्बई का वार्निंग था, और फ्राइडे सैटरडे का बारिश का रिपोर्ट देख लो कितनी बारिश बम्बई में गिरी। और मैं थर्सडे नाइट को विजुलाइज करके गया था और मेरी फ़्लाइट बिल्कुल टाइम पे लैंड हुई, टाइम पे। और मैंने क्या किया था, दोपहर के फ़्लाइट ली, सवा चार बजे मेरा लैंडिंग था, साढ़े चार बजे बाहर निकलता था, छः बजे मेरा प्रॉपर बम्बई में मेरा कॉर्पोरेट प्रोग्राम था। डेढ़ घंटे का डिस्टेंस था, बारिश होती तो मैं नहीं पहुंचता था, और बिल्कुल बारिश नहीं थी, मैं पहुंच गया। एग्जैक्टली सिक्स ओ क्लॉक मैंने प्रोग्राम स्टार्ट किया। ये मेरा लाइफ का लास्ट वीक का एग्जाम्पल, और मैं प्रूफ के साथ बोलता हूँ।
सर ये विजुअलाइजेशन में क्या सही तरीका है? क्योंकि विजुअलाइजेशन में बहुत से लोग आके ये भी कहते हैं कि मैं तो जो करता हूँ उसका उल्टा हो जाता है। कई लोग कहते हैं मैं तो इतना विजुअलाइज करता हूँ मुझे कोई फ़र्क नहीं आता ही नहीं है मुझे तो। तो क्या गलती लोग करते हैं जनरली विजुअलाइजेशन में जो आपने अपने करियर में ऑब्जर्व करी है, और क्या सही तरीका है?
देखिए, पहली बात है कि सही तरीके का होना चाहिए और सही तरीके का विजुअलाइजेशन के पहले अपने आप को पात्रता यानी क्वालिफिकेशन लानी चाहिए।
ओके।
जैसे पियून बनने में पात्रता होती है, ऑफिसर बनने में होती है, डॉक्टर बनने में होती है, ऐसे सबकॉन्शियस माइंड से रिजल्ट पाने के लिए भी आपके अंदर कुछ क्वालिफिकेशन चाहिए। जो मैंने ये विजुअलाइजेशन किताब में लिखी है या मन और जीवन में लिखी है आई थिंक, तो जो मैंने आइडिया लिया seven spiritual of success Deepak Chopra की किताब से, तो उसने बताई है कि आप क्या करोगे तो आप सक्सेस पाओगे, ये स्पिरिचुअल लॉ क्या है। तो ये स्पिरिचुअल लॉ जो फॉलो नहीं करते और सिर्फ विजुअलाइजेशन करते रहते, उनको चांसेस कम है, क्योंकि वो उसके लिए क्वालिफाइड नहीं है इसके लिए।
राइट
दूसरी बात है कि विजुअलाइजेशन टेक्निक के बारे में बराबर पता नहीं है। Visualization is not objective seeing but subjective feeling. जैसे कोई कहता है मैंने भूत देखा, एक्चुअली वो आंखों से भूत नहीं देखा रहता है, भूत का आभास होता है, और फिर भी वो मान लेते हैं कि मैंने भूत को देखा। एक्चुअली भूत को कोई रियल में शरीर की आंखों से नहीं देखता, वो मन की आंखों से देखते हैं, आभास होता है उसको कहते हैं।
right.
तो लोगों को लगता है कि मैं, क्योंकि मैं विजुअलाइज बराबर नहीं किया है, उनको लगता है कि ये आंखों से दिखेगा, ऐसा नहीं रहता है। तो visualization is not objective seeing but subjective feeling. आपको फील होना चाहिए कि आपने ये विजुअलाइज कर लिया, दैट्स ऑल। तो लोग क्या करते हैं कि क्योंकि उसको क्लियर कट यहाँ पे पिक्चर नहीं दिखता है तो टेंशन में आ जाते हैं, फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है, तो पिक्चर सबकॉन्शियस माइंड के पास जाता ही नहीं है। सबकॉन्शियस माइंड के पास पहुंचाने के लिए रास्ता होता है अल्फा नाम का हाईवे, यानी उनके माइंड की फ्रीक्वेंसी सेवन टू फोर्टीन होनी चाहिए। जब आदमी टेंशन में रहता है, एक्साइटेड रहता है और उसको लगता है यार विजुअलाइज में इतनी मेहनत कर रहा हूँ, क्यों नहीं हो रहा, क्यों नहीं हो रहा है, तो अपने फ्रीक्वेंसी बढ़ा रहा है, क्यों मुझे दिख नहीं रहा है मेरा गोल, क्यों नहीं दिख रहा है, क्यों मेरी मर्सिडीज नहीं दिख रही है, तो उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, तो वो अपने आप ही ब्लॉक क्रिएट कर रहा है, वो पिक्चर जाएगा नहीं सबकॉन्शियस माइंड में, आपकी मर्सिडीज बाहर के लेवल पे पड़ी रहेगी, कॉन्शियस लेवल पे, अंदर जाती नहीं है तो रिजल्ट नहीं मिलता है।
यस, राइट।
विजुअलाइजेशन के भी चार कानून है जो फॉलो नहीं करते हैं।
जी सर।
इसका एक कानून यह है कि आपको प्रेजेंट टेंस में करना चाहिए। दस साल के बाद मर्सिडीज आएगी ऐसा नहीं, आज आपके पास मर्सिडीज है, प्रेजेंट टेंस में करना चाहिए। दूसरा है एक्शन में करना चाहिए। मर्सिडीज आपके सामने खड़ी है ऐसा नहीं, आप मर्सिडीज चला के यूज़ कर रहे हैं, ये होना चाहिए। तीसरा है आपको फीलिंग के साथ करनी चाहिए कि मर्सिडीज चलाओगे तब जो फीलिंग आएगी वो अभी विजुअलाइजेशन में फीलिंग उत्पन्न होनी चाहिए। जो सीक्रेट में वो जो विजुअलाइजेशन का सीन दिखाता है वैसा होना चाहिए।
कि अल्फा स्टेट में ही होनी चाहिए, ऐसा भी?
हाँ, अल्फा स्टेट में भी होनी चाहिए। फ्रीक्वेंसी हाई है तो कुछ मतलब नहीं है।
ओके।
तो अगर हम इसके जो कानून है उसको अच्छी तरह से समझ के करेंगे ना तो होता है। तो मैंने जो बम्बई का बारिश रुकवाया था वो ऐसे ही रुकवाया था, बिल्कुल रात को सोने के टाइम पे मैं टीवी देखा कि रेड अलर्ट है बम्बई में, आज भी बम्बई में पानी पानी है सब जगह, आँख बंद करके विजुलाइज करके सो गया और देखो दूसरे दिन रिजल्ट ठीक है। मैं सबको दर्शकों को देखता हूँ कि तारीख याद रखिए कि ये तारीख का रिपोर्ट देख लीजिए आप, वेदर फोरकास्ट सबको देख लीजिए।
<laughs>
और मैंने ये किया था, मेरी वजह से हुआ या नहीं हुआ ये नहीं है, मगर मुझे तो ऐसा लगा कि मेरी वजह से ये हुआ है, मेरा काम मेरा काम बन गया है, बिल्कुल मैं करके आ गया, तो ये होता है।
हाँ। भाई आपका तो काम बन गया।
तो विजुअलाइजेशन सिर्फ वर्ड से नहीं होता है, विजुअलाइजेशन के साथ सपोर्टिंग फैक्टर भी होना चाहिए, कंसिस्टेंट वही पिक्चर होना चाहिए। अब देखिए, मैं मेरे माइंड पावर वर्कशॉप में क्या सिखाता हूँ कि सभी लैंग्वेज कैसे यूज़ करनी है। तो पहले तो इंटेंशन, तो आप विजन बोर्ड खुद जब बनाते हो ना तो आपका इंटेंशन मैनिफेस्ट हो जाता है, दूसरे से नहीं बनवाने का, खुद ने मेहनत करके बनानी है।
ओके,
जो विजन बोर्ड नहीं बनाते हैं इसका मतलब इसका इंटेंशन सही है ही नहीं, तो वह लाइटली ले रहा है।
राइट।
विजन बोर्ड का दूसरा फायदा है कि आपने जो कलर की मर्सिडीज लगाई है वही विजुलाइज करोगे, अगर नहीं लगाई है तो कभी काली कभी पीली कोई भी विजुलाइज करोगे तो सबकॉन्शियस माइंड कंफ्यूज हो जाएगा कि इनको कौन सी मर्सिडीज चाहिए, तो एक डेफिनेट हो जाएगा कि यही चाहिए।
दूसरी बात है कि जब आपको विजुलाइज करना है तो पहले थोड़ी देर के लिए विजन बोर्ड को देखो, फिर आंख बंद करके करो ताकि कॉन्सिस्टेंटली वही पिक्चर जाए। फिर इमोशन के साथ भी नहीं करते हैं, पॉजिटिव इमोशन के साथ, वो टेंशन के साथ करते हैं। अब पिक्चर नहीं देख रहा है तो अब मुझे मर्सिडीज नहीं मिलेगी, पिक्चर नहीं दिख रहा है, उसको तो विश्वास उड़ जाता है। और फीलिंग भी डेवलप करनी है, पांचवी लैंग्वेज है, और डेली बोलना है कि मेरी तो मर्सिडीज आ रही है, मेरी तो मर्सिडीज आ रही है, तो क्या होगा कि अपने आप वो एफर्मेशन आपका काम करेगा।
राइट, फीलिंग अंदर आनी चाहिए। तो और एफर्मेशन में भी सर कुछ गलतियां करते हैं लोग कि एफर्मेशन में भी?
बिल्कुल उस देखो, इसमें ग्रामेटिकल मिस्टेक होती है, तीन टाइप का ग्रामर होता है। विजुअलाइजेशन में आपको ये देखना है कि ये आपके साथ अभी हो रहा है, हो रहा है, यानी आपने मर्सिडीज खरीद ली है।
जी।
एफर्मेशन लिखना है कि मेरी मर्सिडीज मेरे तरफ आ रही है, अट्रैक्ट कर रहा हूँ, है, और मर्सिडीज में ले सकता हूँ कि नहीं ले सकता हूँ, वो बिलीफ है।
ओके,
वो बिलीफ के लिए और अलग लैंग्वेज हो सकती है कि मैं मर्सिडीज का मालिक बन सकता हूँ। देखिए, तीनों मर्सिडीज के लिए मैं मर्सिडीज का मालिक बन चुका हूँ, ये विजुअलाइजेशन। मर्सिडीज मेरे जीवन में अट्रैक्ट हो रही है, ये एफर्मेशन।
हो रही है,
और मैं मर्सिडीज का मालिक बन सकता हूँ, ये एफर्मेशन बिलीफ चेंज के लिए होती है।
राइट,
क्योंकि कुछ लोगों को बिलीफ नहीं होती है कि मैं मर्सिडीज का मालिक बनूँ, क्योंकि सरकारी नौकरी में है। मेरा ही एक ट्रेनर है, उसका नाम है साकेवार, वो सरकारी नौकरी कर रहा है यूपी में, ये आईटीआई कॉलेज में प्रोफेसर है, उसने पचास लाख की मर्सिडीज ली है। अब कोई सोच सकता है कि सरकारी प्रोफेसर या टीचर मर्सिडीज लेके घूमे, और वो लेके मुझे जाता हूँ तो मुझे कानपुर में, कानपुर में रहता है, मुझे मर्सिडीज में लेने को छोड़ने को आता है। अब देखिए बिलीफ सिस्टम की बात है, किसी को भी पूछो, कोई सरकारी नौकर को मर्सिडीज में घुमाए जो अभी चालू नौकरी पे है, उसने लिया है, वो तीसरी भी करके ये सब समझ के। तो ये बिलीफ डेवलप करना ज़रूरी है। और what is belief, possible और not possible is a belief. मैं मर्सिडीज ले सकता हूँ या नहीं ले सकता हूँ, ये बिलीफ है। अब मान लीजिए आपके बिलीफ नेगेटिव है और फिर भी आप मर्सिडीज का विजुअलाइज कर रहे हैं, तो कहाँ से रिजल्ट मिलेगा?
नहीं आएगा। यस, राइट,
वो, वो दम आएगा ही नहीं, वो पॉजिटिव इमोशन क्रिएट ही नहीं होगी जो आपको मर्सिडीज ला के देगी। तो बहुत सारे रीज़न है कि उनको विजुअलाइजेशन का रिजल्ट नहीं मिलता है, बिलीफ सपोर्ट नहीं करती है उनको। लैंग्वेज कभी गलत बोलते रहते हैं, उनको हेल्दी बनना है मगर बोलते हैं कि कोरोना नहीं हो जाए तो अच्छा है, ये नहीं हो जाए तो अच्छा है, और तुम हेल्दी बॉडी का विजुअलाइज कर रहे हो, एफर्मेशन उसके अलग दे रहे हो, ये एक्सरसाइज से कुछ नहीं होता है, ये डाइट से कुछ नहीं होता है, आप अपने हेल्थ के गोल के अपोज में आप एफर्मेशन बोल रहे हो और जिम में जाके एक्सरसाइज कर रहे हो, तो क्या मतलब है? तो अंदर जाएगा ही नहीं, नहीं खुद ही ब्लॉक क्रिएट करते हैं।
यस, तो फिर वो जाएगा ही नहीं, सबकॉन्शियस में ही नहीं जाएगा।
और जब तक सबकॉन्शियस माइंड में जाएगा नहीं तब तक वो मैनिफेस्ट होगा नहीं, क्योंकि सबकॉन्शियस माइंड ही मैनिफेस्टिंग मशीन है। मैनिफेस्ट करने के लिए वहाँ पहुँचना जरूरी है और उनको हेल्दी रखना जरूरी है with positive mental attitude and positive thinking.
सो ट्रू,
जितना ज़्यादा positive mental attitude, positive thinking करोगे, सबकॉन्शियस माइंड ज़बरदस्त काम करेगा, ऐसा ज़बरदस्त करेगा। मुझे तो ऐसा और कभी कभी क्या होता है कि फिर तो मेरा तो लेवल ऐसा है कि मुझे विजुलाइज करने की ज़रूरत नहीं होती है, सिर्फ एक आइडिया मन में आया और मैनिफेस्ट होते हुए दिखता है मुझे। कभी कभी ऐसा होता है कि आज यार इसको मिलना है और ये हो जाता है, तो मुझे सरप्राइज लगता है।
जी।
मुझे याद है एक बार ऐसा हुआ था, बहुत साल पहले मैं केंगन के केंगन है ना एम ए के एक मीटिंग में गया, वहाँ एक इंद्रजीत सिंह जास्मिन करके एक यंग लीडर था जो जल्दी डायमंड बन गया था और पाँच हज़ार लोग उनको सुनने को आया था। और मैं ऐसे देखने को गया कि एम ए की मीटिंग कैसी रहती है, पीछे बैठ के मैं देख रहा था, सुन रहा था और मैं भी उससे इम्प्रेस हुआ। सोचा यार आदमी को मिलना चाहिए, मगर वहाँ तो वो लीडर आता है ना, उनको पुलिस एस्कॉर्ट रहती है, बॉडीगार्ड रहते हैं, किसको मिलने नहीं देते, बड़ा ड्रामा रहता है। अब अनबिलीवेबल था कि मैं मिलूँ, वो लेक्चर लेके सीधा वो रात की फ्लाइट से जाने वाला था। फिर मैं घर चला गया, सिर्फ सोचा कि इनके साथ दोस्ती हो तो मज़ा आनी चाहिए। घर गया, उसका एक लीडर का मुझे फ़ोन आया, अड़िया साहब कहाँ पे हो? मैं घर में खाना खा रहा हूँ। बोले मैं आपको मिलने को आ जाऊँ? मैंने क्यों? बोले इंद्रजीत जास्मिन को मैंने आपके बारे में बात किया, उसने बोला मुझे अड़िया साहब को मिलना है। बोले कितनी देर में आया?
<laughs>
बोले पाँच मिनट में। मैं जल्दी जल्दी खाना ख़त्म किया। बोले मैं हम आपको ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करेंगे, पाँच दस मिनट। बोले आ जाओ। तो वो आ गए मेरे पास में, खुद इंद्रजीत जास्मिन मेरे पास आ गए। जब मैंने थोड़ी देर पहले सोचा था कि इनसे दोस्ती होनी चाहिए, वो दो घंटा मेरे साथ बैठे।
ब्यूटीफुल सर। तो मतलब जितनी ज़्यादा दोस्ती सबकॉन्शियस से बनाते रहोगे और बिलीफ बिलीफ जितना ज़्यादा होगा उतना ही स्ट्रॉन्ग काम करेगा।
सबकॉन्शियस माइंड से दोस्ती, तो मैं सबको ये, हाँ हाँ, तो मैं लोगों को ये कहता हूँ प्रैक्टिस से सबकॉन्शियस माइंड से ज़्यादा से ज़्यादा दोस्ती करे। अच्छा, विपसना का फ़ायदा मैं बताता हूँ कि विपसना अगर करोगे ना रेगुलरली तो आपको नहीं विजुलाइज करना पड़ेगा, नहीं विजन बोर्ड बनना पड़े करना पड़ेगा, सिर्फ आपके अंदर जो इच्छा पड़ी है कॉन्शियस माइंड में वो उसको खींच लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा और मैनिफेस्ट कर लेगा। जो जो इच्छा है वो सबकॉन्शियस माइंड ऑटोमेटिकली, क्योंकि दोनों के बीच में इतना रनवे परफेक्ट हो गया है कि आपको भेजना भी नहीं पड़ेगा, सबकॉन्शियस माइंड खुद खुद खींच लेगा कि ये तो इनकी इच्छा है बॉस की, चलो करते हैं ऐसा।
क्या बात है sir,
तो ऐसा होने लगता है। देखो मुझे पायलट बनने का सपना कैसे हुआ, ट्रेन में वो आदमी को मिला दिया जो ये करता है,
lovely. So now we'll have the rapid fire round with Adhiya sir. So number one, if you could ever have dinner with any three celebrities, आप किसको चुनेंगे?
नरेंद्र मोदी,
एक नरेंद्र मोदी
ऑफकोर्स अमिताभ बच्चन, और तीसरा है गौतम अदानी।
जी। आप पूरी दुनिया घूम चुके हैं, सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट आपको कौन से देश ने किया और क्यों?
आजकल तो दुबई कर रहा है, क्योंकि दुबई जो स्पीड से आगे बढ़ रहा है वो अनबिलीवेबल है।
What is the most adventurous thing you have ever done?
यही स्काई डाइविंग किया अभी लास्ट ईयर।
अगर आपकी लाइफ पे मूवी बने तो उसका क्या टाइटल होना चाहिए?
माइंड पावर मेन हो सकता है,
पावर ऑफ मैनिफेस्टेशन है, power of manifestation.
Power of manifestation हो सकता है। या या
What is the craziest thing a fan has ever done for you?
एक फैन ने मुझे बीस लाख की कार गिफ्ट में दिया जो दीपक दाबलिया ने दिया। अभी बोल रहा है मुझे आपको ऑडी देना है, है ना, रहने दे यार, मुझे इससे अगर मैं गिफ्ट ले रहा हूँ तो मेरी परचेजिंग पावर कम कर रहा हूँ, यूनिवर्स को ये बोल रहा हूँ कि क्या मैं नहीं खरीद सकता हूँ ऑडी के मैं दूसरे दे तो ऐसा करूँ। एक्चुअली यूनिवर्स को गलत सिग्नल जाता है सर.
एक वेलनेस प्रैक्टिस जिसमें आप सबसे ज़्यादा बिलीव करते हो और जो आपके लिए एक गेम चेंजर रही है।
Meditation,
अगर आप एक डेजर्टेड आइलैंड में कहीं स्टक हो जाएं और आप सिर्फ तीन आइटम्स लेके जा सकते हैं तो क्या होंगे वो तीन items?
food water and oxygen. और क्या है, ऑक्सीजन तो मिलेगा, फूड वाटर तो चाहिए ही,
जी, और तीसरा?
कपड़ा,
<laughs> सही है सर।
ये तीन से जी सकते हैं हम।
Who has been your biggest inspiration in life?
Actually हर फील्ड में अलग अलग है। प्रोफेशनली तो ऑफकोर्स एंथनी रॉबिन्स है, स्पिरिचुअल के अंदर है मेरे स्वामी सच्चिदानंद करके यहाँ गुजरात में एक है, वो है मेरे। बैलेंस लाइफ के अंदर गोविंद भाई धोलकिया है जो सूरत में रहते हैं, डायमंड वाले, वो बैलेंस लाइफ के लिए बेस्ट है। और हेल्थ के लिए ऑफकोर्स सलमान खान है। एटिकेट मैनर्स के लिए अमिताभ बच्चन है, जिनका एटिकेट मैनर मुझे पसंद है। तो डिफरेंट एस्पेक्ट के लिए
यानी कि हर एक एरिया के लिए एक inspiration आपने, जो रोल मॉडल की आपने बात की थी।
हर एरिया के लिए मेरा एक inspiration है। Exactly.
Lovely sir. So what is the best piece of advice you have ever received?
Doctor Kapadia करके यहाँ अहमदाबाद में है, हार्ट स्पेशलिस्ट है, बहुत बड़े सीनियर है। उसने मुझे दिया था कि देखो डॉक्टर डिया, मैं आपको भी जानता हूँ, दीपक चोपड़ा को भी जानता हूँ, दोनों का सेम सब्जेक्ट है, सेम बैकग्राउंड है। दीपक चोपड़ा ने जो सीखा है वो अपर क्लास के लिए सीखा है, जो five percent of the society है। He is a trainer for class, but you are better for a masses. जो नाइन्टी फाइव परसेंट जो दीपक चोपड़ा ने टच नहीं किया वो तुम्हारा टारगेट ऑडियंस रखना। डोंट गो फॉर क्लासेस, तुम मासिस का ही माइंड पावर ट्रेनर बन के रहना।
लवली. और uh, आपके टाइम का फेवरेट म्यूजिशियन जो आपका हो, सिंगर या म्यूजिशियन?
सिंगर में तो रफ़ी मेरा था सबसे अच्छा, अभी भी मैं रफ़ी के और लता के गाने ज़्यादा सुनता रहता हूँ। म्यूजिशियन थे वो टाइम पे लक्ष्मीकांत प्यारेलाल और आनंद बख्शी। लक्ष्मीकांत प्यारेलाल की जोड़ी ऐसी बेहतरीन थी कि उनके सभी गाने मुझे अच्छे लगते थे।
What is your all time favourite book?
English में देखा जाए तो seven habits of highly effective people, और गुजराती में देखा जाए तो ये त्रिलोकचंद छाबड़ा की है जीवन एक शोध।
आपके बचपन की सबसे यादगार मेमोरी जो हमेशा आपको याद रहती है?
एक बार मेरे फादर ने मेरी पिटाई की थी उसके लिए मैं घर छोड़ के चला गया था।
<laughs> अच्छा।
तब मेरी उम्र होगी बारह साल, बारह पंद्रह चौदह तेरह चौदह साल की थी।
जी।
इतना गुस्सा है कि मुझे ये घर में रहना ही नहीं है, जेब में पैसा नहीं था, कहाँ जाऊँगा ये पता नहीं है। हम राजकोट में रहते थे। दो दिन तक मैं जूनागढ़ चला गया, जहाँ गिरनार है वहाँ पे, और स्टेशन पे सोता रहा।
और कुछ लोगों ने मुझे हेल्प किया, कुछ खाना लेके दिया, पकौड़े खिलाया, ये किया वो किया। फिर मैं दो दिन में तंग आ गया, फिर ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। तो पुलिस आ गई कि क्या हुआ। मैं बोला मैं घर छोड़ के आया हूँ और अभी मेरे पास जाने के पैसे भी नहीं है, अब मेरे से ये सहन भी नहीं होता है। दो दिन से मैं स्टेशन के प्लेटफॉर्म पे सोया हूँ, खाना भी ठीक से नहीं खाया है, अब मुझे घर जाना है तो मुझे घर छोड़ दो।
जी।
वो टाइम पे टेलीफोन और ये इतना कॉमन नहीं था। फिर वो पुलिस वाले ने मैनेजमेंट किया, मुझे राजकोट जूनागढ़ से घर पे छोड़ के आए।
Any two to three advice जो आज की जनता के लिए आप दे पाएंगे कि वेलनेस के लिए, अपने आप को हेल्दी रखने के लिए, any two three advice that finally you can give?
देखिए, पहले तो लाइफ को बैलेंसिंग करें, क्योंकि जब आपका चारों एस्पेक्ट में बैलेंसिंग नहीं करते हैं तो वेलनेस चली जाती है। मैंने जैसे कहा ना कि आपका रिलेशनशिप बिगड़ा, उसका स्ट्रेस आपकी हेल्थ बिगाड़ेगा, तो रिलेशनशिप अच्छी रखनी है। आपके पास पैसा नहीं है तो आप अच्छा खाना नहीं खा सकते, अच्छे घर में रह नहीं सकते, जिम में नहीं जा सकते, तो आपके पास इनफ मनी भी होना चाहिए। फिर आपका मन भी शांत होना चाहिए, तभी आपको हेल्दी रह सकते हैं, वेल रह सकते हैं। तो ये चारों के ऊपर ध्यान रखें, सिर्फ एक चीज़ के ऊपर ध्यान नहीं रखें। जब लाइफ में आप बैलेंसिंग करेंगे ना तो ऑटोमेटिक आपकी वेलनेस हो जाएगी। और उसमें खास ये कि सिर्फ जिम में जाने से हेल्दी होते हैं, ये कंसेप्ट से निकल जाइए। हमने अभी अभी बहुत सारे किस्से सुने कि जिम में ही मर गए एक्सरसाइज करते करते ट्रेडमिल के ऊपर, या कि उनका फोकस सिर्फ बॉडी के ऊपर था, बाकी चीज़ों पे नहीं था। तो जितना बॉडी को एक्सरसाइज की और न्यूट्रिशन की ज़रूरत है, ऐसे माइंड को भी एक्सरसाइज की न्यूट्रिशन की ज़रूरत है। तो माइंड को भी न्यूट्रिशन दीजिए, अपनी इमोशन को भी शांत करने की ज़रूरत है। इमोशन भी छेड़ी हुई रहेगी तो नहीं मज़ा आएगा। तो जितना लोगों के साथ रिलेशनशिप अच्छी रहेगी तो आपकी इमोशन भी पॉजिटिव रहेगी। और आत्मा को भी हेल्दी रखना पड़ता है हमारे चार एंगल में। तो आत्मा तभी हेल्दी रहेगा जब आपके इंटेंशन सही रहेंगे, आप काम अच्छा करोगे तो आपको आत्मा को भी संतोष मिलेगा। तो ये जीवन के जो चार मेन एरिया है, बॉडी, माइंड, इमोशन एंड आत्मा, सभी के ऊपर काम करोगे तब आपको रियल वेलनेस मिलेगी, सिर्फ जिम में जाने से नहीं मिलेगी। तो मेरा यही सबको ये है कि चारों के ऊपर आप फोकस करिए।
लवली.